दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि Competition Community CGPSC mains के सभी पेपर का पेपर वाइज एनालिसिस कर रही है, जिसमें आपको यह सहायता मिलेगी कि प्रत्येक पेपर के हिसाब को आपको किस प्रकार से रणनीति का पालन करना है। अर्थात जिस प्रकार का टैक्टिक्स या जिस प्रकार की रणनीति समझिए छत्तीसगढ़ के पेपर में लागू होता है, उसी प्रकार का टैक्टिक्स या उसी प्रकार की रणनीति साइंस के पेपर में लागू नहीं होती है, मैथ्स के पेपर में लागू नहीं होती है। तो इसलिए Competition Community आपके लिए paper wise question paper analysis, साथ ही साथ इसमें आंसर को किस प्रकार से लिखा जाए इसका एनालिसिस कर रही है। और उसी सीरीज में मैं आपके लिए लाया हूं फिलॉसफी के सब्जेक्ट को लेके। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, ये जो हमारा फिलॉसफी का सब्जेक्ट है, हम ये कहें कि ये दर्शन को ठीक संपूर्णता में ना लेके इस इन्होंने यहाँ पर आंशिक रूप से कुछ टॉपिक्स को ही, कुछ पॉइंट्स को रखा है। जैसे शंकराचार्य के दर्शन की बात कर लें, जैसे सांख्य के दर्शन के बात कर लें, तो यहाँ पर इन दर्शन को संपूर्णता में ना लेके इनके कुछ पॉइंट्स को रखा है। तो हमारा तो बहुत मतलब हमारा एक हिसाब से कहा जाए तो यहाँ पर एनालिटिकल क्वेश्चन ना नहीं आता है, ठीक है। क्वेश्चन जो है अक्सर ये देखे गए हैं कि सामान्यतः जो CGPSC के सिलेबस में हेडिंग वाइज लिखा गया है वहीं से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। लेकिन कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं, ठीक, जो उनके सब टॉपिक्स से पूछे जाते हैं, यानी कि डीप से पूछे जाते हैं। तो दोनों प्रकार के प्रश्नों में या दोनों प्रकार के तरीकों पे हम चर्चा करेंगे। कुछ प्रश्न आप देखेंगे कि ऐसा आपको लगेगा कि ये प्रश्न हमारे सिलेबस का नहीं है, लेकिन आप अगर इसी चीज को आप बुक में जाके देखें तो वास्तव में वो उसका पार्ट होता है। साधारणतः हम और आप, ठीक, या जो भी मेंस की तैयारी कर रहे हैं वो बच्चे क्या करते हैं, वे क्या करते हैं, कंपनी किसी भी, ध्यान रखिएगा, वो किसी भी कोचिंग के एक मटेरियल को लेते हैं और उसका तैयारी करना चालू करते हैं। और वो जो कोचिंग का एक मटेरियल होता है, ठीक, वो एक बेसिक स्टैंडर्ड पे बना होता है। ध्यान रखिएगा, हर एक कोचिंग का अपना स्टैंडर्ड है, बेसिक स्टैंडर्ड पे बना होता है, कुछ चीज़ें उसमें नहीं रहती है, ठीक है। और उसको हम क्या समझ लेते हैं, उसको हम आउट ऑफ सिलेबस समझ लेते हैं, जबकि वो आउट ऑफ सिलेबस नहीं होता है। जैसे ही आप बुक खोलेंगे तो बुक में वो सारी चीज़ें मिलती है। तो ध्यान रखिएगा, पढ़ने का आपको आपको ये बता दूं कि कोई भी एक आपके पास नोट्स है, एक स्टैंडर्ड का नोट्स है, उस नोट्स से अगर आपको समझिए कि अगर उसमें सारे सिलेबस को दिए गए हैं तो आप ये समझिए कि आपका 90% तैयारी वहां से हो गया है। तो बात यहाँ मेंस में, ठीक है, कंटेंट का नहीं है, ध्यान रखिएगा, बात यह है मेंस में आपका राइटिंग स्किल का। तो मेंस इज ऑल अबाउट, ध्यान रखिएगा, writing skill, not about the, ठीक, knowledge that that we acquired. हमारे दिमाग में कितना नॉलेज है, ठीक, हम कितना जानते हैं, कितने साल से पढ़े, कोई मतलब नहीं रहता है। ध्यान रखिएगा, हमारा यहाँ पर मतलब है कि उस एग्जाम के तीन घंटे में, ठीक है, जिस टेम्परामेंट के साथ कम समय में हम उस दिए गए प्रश्नों का उत्तर उसी के हिसाब से लिख सके, अपने हिसाब से नहीं। वहां पर पूछा जा रहा है कुछ, हम लिख रहे हैं कुछ, कभी ऐसा भी होता है, ठीक है। अक्सर हमने देखा है बहुत सारे बच्चे जो है मेंस दे के आते हैं, पूरा पेपर होने के बाद वो बताते हैं कि सर प्रश्न तो ये पूछा गया था लेकिन मैं उसको ठीक से समझ नहीं पाया, ठीक है, और समझ ना पाने के कारण मैंने उसको क्या कर लिया, ठीक है, गलत इंटरप्रेट किया, उसका आंसर मैंने गलत लिया। तो ऐसे सारे चीजों पे हम चर्चा करेंगे और इन सारी चीजों को चर्चा करते हुए इस सेशन को हम प्रारंभ करते हैं। तो सबसे पहले ध्यान रखिएगा, ठीक है, किसी भी चीज को चालू करते हैं तो हम पहले यहाँ पर नंबर को देख लेते हैं, पहले हम पेपर को देख लेते हैं, फिर लास्ट में हम देखेंगे कि किसी भी पेपर को किस प्रकार बनाना चाहिए, अर्थात फिलोसफी के पेपर को किस प्रकार बनाया जाना चाहिए और एक समग्र रूप से किस प्रकार की रणनीति रखना चाहिए। तो ध्यान रखिएगा, यह है हमारा एक पेपर वाइज, मतलब CGPSC में आपको यह बताया गया है कि आपको प्रत्येक पेपर के कितने खंड होंगे, पांच खंड होंगे, प्रत्येक पेपर के पांच खंड होंगे और उस पांच खंड में, ठीक है, नंबर ऑफ क्वेश्चन, ठीक है, आपको बाईस नंबर, बाईस क्वेश्चन होंगे जो कि दो नंबर के होंगे, तेरह ऐसे क्वेश्चन होंगे जो चार नंबर के होंगे, आठ ऐसे क्वेश्चन होंगे, ठीक, जो आठ नंबर के होंगे। ध्यान रखिएगा, आगे आप इसको देख सकते हैं, कुल नंबर भी है और इसका वर्ड लिमिट भी है, ठीक। वास्तव में वर्ड लिमिट के लिए आजकल क्या है, ठीक, पहले पैटर्न होता था आपको मेंस, जैसे आप कॉलेज में पढ़ते हैं तो उसमें क्या है, आपका वर्ड लिमिट लिखा रहता है, लेकिन ठीक है वहां पर हम क्या करते हैं, अंडरलाइन नहीं रहता है कि एक मार्क नहीं रहता है कि इसके आगे आप नहीं लिख सकते। हमारे यहाँ पीएससी में है, ठीक, बाकायदा आपको तीन लाइन मिलेगा या चार लाइन मिलेगा दो नंबर के लिए, चार नंबर के लिए उसी प्रकार के कुछ निश्चित लाइंस मिलते हैं। तो उस चीज़ के हिसाब से समझिए कि वो जो स्पेस आपको दिया गया है उसी प्रोवाइडेड स्पेस में हमको अपना आंसर को कंप्लीट करना है, ठीक है। ध्यान रखिएगा, चौथा जो खंड है जिसमें कि भाग दो, भाग, भाग दो से दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ध्यान रखिएगा, प्रत्येक पेपर के तीन भाग, जैसे कि मैं यहां पर आपको बता दूं, प्रत्येक पेपर के तीन भाग होते हैं, प्रत्येक पेपर के तीन भाग। कोई भी एक पेपर है तो इस पेपर के तीन भाग, पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री, और ये जो नंबर ऑफ क्वेश्चन है उसी में डिवाइडेड रहते हैं, ठीक। ये बाईस नंबर, मतलब बाईस क्वेश्चन जो है, ठीक, दो दो नंबर के वो तीनों पेपर में से मिल के है। ध्यान रखिएगा, कोई एक साइड से नहीं है, ऐसा नहीं कि सारे बाईस के बाईस जो है एक से है, ठीक, डिवाइडेड है। अब मैं आपको यह बता दूं कि हमारा जो फिलॉसफी है, हम जिसके बारे में हम चर्चा कर रहे हैं, वो हमारा ठीक पार्ट वन है फिलॉसफी। दूसरा पार्ट है हमारा सोशियोलॉजी, सोशियो, और तीसरा पार्ट है छत्तीसगढ़ का सोशल पर्सपेक्टिव या सोशल एस्पेक्ट, सामाजिक परिप्रेक्ष्य। तो ये तीन पार्ट है और हम आज चर्चा कर रहे हैं हम फिलॉसफी अर्थात पार्ट वन के बारे में, ठीक, पेपर सिक्स का पार्ट वन। तो ध्यान रखिएगा, ठीक, तो पार्ट वन का मतलब है, यहां पर ध्यान रखिएगा, ये जो पार्ट टू है यानी भाग दो से दो क्वेश्चन आएंगे, यानी कि ठीक है दस नंबर का क्वेश्चन जो है सीजी मतलब आपके इसमें से, ठीक, फिलॉसफी वाले पार्ट के बजाय सोशियो वाले पार्ट से पूछा जाएगा।
लेकिन अब आगे बढ़िए, ठीक है, भाग एक और भाग तीन, अर्थात भाग एक और भाग तीन, इसको ज्यादा वरीयता दे दिया गया है नंबर के हिसाब से। अब यहाँ पर आपको यह बता रहा है, बता रहा है कि इन दोनों से दो दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, कितने नंबर के, ध्यान रखिएगा पंद्रह पंद्रह नंबर के, यानी पंद्रह नंबर के दो दो, दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, लेकिन बनाना कितना है, केवल एक और एक बनाना है। अर्थात यहां से एक क्वेश्चन आपको पंद्रह नंबर का बनाना है, यहां से एक क्वेश्चन आपको पंद्रह नंबर का बनाता है, अथवा में रहेगा दो क्वेश्चन दिए रहेंगे, आप दोनों क्वेश्चन में से जो आपको उपयुक्त लगता है, ठीक है, उसी क्वेश्चन को आप वहां पर आप अटेम्प्ट कीजिए, ठीक है। तो इस हिसाब से ये एक प्रकार का बेसिक फॉर्मेट है और यही फॉर्मेट जो है लगभग हर पेपर का है, ठीक है। अब हम मैं आपको सिलेबस के बारे में हम चर्चा कर लेते हैं। जैसे कि ये हमारा सिलेबस है, अब इस सिलेबस को देखिए, और सबसे पहले मेंस की तैयारी करने वाले सभी अभ्यर्थियों के लिए मेरा एक मतलब सीधा सीधा मार्गदर्शन है या सीधा सीधा स्टेटमेंट है, सब के सब ये जानते हैं कि हमको मेंस का तैयारी करना चाहिए या प्रीलिम्स का भी तैयारी करना चाहिए, तो सिलेबस को सामने रख के करना चाहिए, तो वो काम आप भी कीजिए, ठीक। आपके सामने सिलेबस हो, जैसे कि मान लीजिए यहाँ गीता दर्शन है, हाँ तो गीता दर्शन में हमको सब कुछ नहीं पढ़ना है, गीता दर्शन में हमको स्थित प्रज्ञ पढ़ना है, स्वधर्म पढ़ना है, कर्म योग पढ़ना है, ठीक। गीता का ज्ञानी नहीं बनना है, ध्यान रखिएगा। गीता के दर्शन में जो बेसिक कंसेप्ट है, बेसिक थ्योरीज दिए हैं, उन थ्योरीज को हमको जानना है, ठीक है। इस चीज को आप विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये जो सिलेबस है ये हमारा पार्ट है, इसको हम चर्चा कर लेते हैं। जैसे कि सबसे पहले ध्यान रखिएगा दर्शन शास्त्र, तो दर्शन क्या है, दर्शन शास्त्र क्या है, ठीक है, दर्शन का जीवन से संबंध क्या है, इस प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं, ठीक है, और उसी प्रकार के प्रश्न और वहां से पूछे जाएंगे, लेकिन थोड़ा सा उसका लेवल अब अलग होने वाला है। जैसे कि दर्शन का स्वरूप क्या है, ये भी प्रश्न पूछा जा चुका है, ठीक है, लेकिन इसी प्रश्न को आगे मैनिपुलेट करके भी पूछा जा, जा सकता है। ये देखिएगा, जैसे कि दर्शन क्या है, दर्शन से स्वरूप क्या है, ये आपका दो नंबर और चार नंबर के क्वेश्चन बनते हैं, ठीक। दर्शन का स्वरूप, तो स्वरूप को हम दो नंबर में सीमित नहीं कर सकते, इसको फोर और मोर देन फोर नंबर में ठीक लेके जा सकते हैं, लेकिन पंद्रह नंबर में नहीं लेके जा सकते, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला है हमारा धर्म एवं संस्कृति से संबंध, ध्यान रखिएगा, धर्म एवं संस्कृति से संबंध, तो ये क्वेश्चन भी आपका दो नंबर से आगे का है। हाँ, यहां पर आपको दो नंबर में अलग से ऐसा पूछ सकता है कि धर्म क्या है, ठीक, दर्शन क्या है, धर्म एवं दर्शन क्या है, तो दो नंबर में एक ही चीज को पूछ सकता है, धर्म क्या है या संस्कृति क्या है, लेकिन दोनों का संबंध को पूछेगा तो ये दो नंबर से आगे जाएगा। और कम से कम ध्यान रखिएगा, ठीक, ये आठ नंबर बनता है, चार नंबर या आठ नंबर का प्रश्न ये बनेगा। चलिए, भारतीय दर्शन एवं पश्चात दर्शन में अंतर, ये आपका एक कंप्लीट बनता है बड़ा क्वेश्चन, ठीक। और बड़ा क्वेश्चन का मतलब ये आठ नंबर में भी पूछा जा सकता है और पंद्रह नंबर में भी ये पूछा जा सकता है, तो ध्यान रखिएगा आठ नंबर और पंद्रह नंबर के में ये पूछे जा सकते हैं, ठीक, ध्यान रखिएगा।
चलिए दोस्तों, क्या था हमारा नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो है हमारे पर क्वेश्चन नंबर पंद्रह नंबर, यानी कि दो नंबर हमको, दो क्वेश्चन यहाँ से हमको करने हैं। चलिए अब देखिएगा, वेद एवं उपनिषद में तीन हमारे यहाँ पर दिए गए, ब्रह्म दर्शन और ठीक है रीत, यानी ब्रह्म का सिद्धांत क्या है, ठीक है रीत का सिद्धांत क्या है। तो ये जो है छोटे क्वेश्चन बनते हैं, दो नंबर और चार नंबर के बनते हैं। ठीक है, चर्वाक दर्शन या गीता दर्शन पे हम चर्चा कर लेते हैं, स्थित प्रज्ञ, स्वधर्म और कर्म योग, यहाँ से भी इंडिविजुअली अगर इसको पूछा जाए तो दो नंबर चार नंबर का, लेकिन यहाँ पर एनालिसिस करके आपसे पूछा जा सकता है, तब यहाँ पर क्वेश्चन का जो आपका वेटेज है वो बढ़ सकता है। तो ध्यान रखिएगा, सीधा सीधा देखा जाए तो दो नंबर और चार नंबर के प्रश्न यहाँ से बनते हैं। चर्वाक दर्शन में आ जाइए, अब देखिएगा ये ज्ञान मीमांसा, तत्व मीमांसा और सुखवाद की बात कर रहा है। ठीक है, तो जैसे ज्ञान मीमांसा, तत्व मीमांसा, सुखवाद की बात करेंगे तो ये एकदम छोटा सा कंसेप्ट नहीं है। ठीक, इस कंसेप्ट के अंदर डेप्थ है, अर्थात ये जो नम, ये जो पोर्शन है दो नंबर में तो शायद ही आएगा, अगर पूछेगा तो हमको बहुत ही सीमित करके लिखना पड़ेगा। तत्व मीमांसा, ज्ञान मीमांसा को नहीं लिखा जा सकता है दो नंबर में। ठीक है, सुखवाद को एक बार डायरेक्ट कंपैक्ट करके लिखा जा सकता है, लेकिन फिर भी आपको ये बता दूं, यहाँ जो प्रश्न है चार नंबर या उससे अधिक के बनते हैं, चार नंबर या उससे अधिक के बनते हैं। ठीक, तो ज्ञान मीमांसा, तत्व मीमांसा में आप आगे तक का तैयारी करके रखिएगा। अब आ जाइए जैन दर्शन। जैन दर्शन दर्शन में ध्यान रखिएगा, जीव का स्वरूप, अनेकांतवाद, स्यादवाद और पंच महाव्रत, ये एक आपका ऐसा पोर्शन है, ठीक, जहां पर सभी प्रकार के प्रश्न बनते हैं। जैसे कि आपको मैं बता दूं, जीव का स्वरूप क्या है, तो ये दो नंबर का प्रश्न नहीं है। अगर आप स्वर स्वरूप का चर्चा देखिए, दो नंबर में प्रश्न वही प्रश्न पूछे जाएंगे जो परिभाषिक है या जिनको केवल डिफिनेशन के रूप में हम व्यक्त कर सकते हैं, यानी डिफाइन होगा, ठीक है, इसको आप इसकी परिभाषा करें या इसकी व्याख्या करें, ठीक है, इसकी विवेचन, विवेचन नहीं पूछ सकता, विवेचन तो डिस्क्रिप्शन हो जाता है। तो अधिकतर दो नंबर में ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक, जिसका डिफिनेशन दिया गया हो, तो ध्यान रखिएगा, ठीक, तो उस हिसाब से जीव का स्वरूप किसी एक डिफिनेशन के हिसाब से नहीं आने वाला। अनेकांतवाद का आ सकता है, स्यादवाद का भी आ सकता है, पंच महाव्रत का भी आ सकता है, लेकिन इसमें हम ज्यादा लिखा नहीं जा सकता। ध्यान रखिएगा, अगर दो नंबर का पूछा गया है तो केवल केवल अनेकांतवाद क्या है उसकी परिभाषा बताना है, स्यादवाद क्या है उसकी परिभाषा बताना है, और पंच महाव्रत क्या है उसकी परिभाषा बताना है। लेकिन ये दो नंबर से आगे भी पूछा जाएगा प्रश्न, ठीक है, अर्थात यहाँ पर पूरा स्कोप है, दो नंबर से, चार नंबर से, आठ नंबर से और पंद्रह नंबर से पूरा स्कोप है। पंद्रह नंबर से कहां से पूछा जा सकता है आपको ये भी बता दूं, जैसे कि स्यादवाद का सिद्धांत है, ठीक, ये इनका एक बहुत ही कॉम्पैक्ट सिद्धांत है, कॉम्पैक्ट बोलता हूं, ठीक, एक बहुत ही डेप्थ सिद्धांत है स्यादवाद का सिद्धांत। तो इस स्यादवाद से भी आपको प्रश्न पूछे जा सकते हैं डेप्थ में, ध्यान रखिएगा। चलिए, क्योंकि ये ज्ञान की सापेक्षता का सिद्धांत है और इसको तुलनात्मक भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं, पंद्रह नंबर में भी क्वेश्चन आ सकता है। चलिए हम चलते हैं बौद्ध दर्शन में, प्रतीत समुत्पाद, अष्टांगिक मार्ग, अनात्मवाद और क्षणिकवाद। तो इसमें से ठीक अधिकतर चीजें पूछी जा चुके हैं दो नंबर चार नंबर में, ध्यान रखिएगा। यहां से बड़ा क्वेश्चन आपका प्रतीत समुत्पाद से भी बनता है और अष्टांगिक मार्ग से भी बनता है। अर्थात प्रतीत समुत्पाद को आपको डिफिनेशन के रूप में दो नंबर में भी पूछा जा सकता है, अष्टांगिक मार्ग को भी पूछा जा सकता है, अनात्मवाद क्या है या अनात्मवाद का अर्थ आप क्या समझते हैं या अनात्मवाद को परिभाषित करें, ऐसा भी पूछा जा सकता है। क्षणिकवाद क्या है, सिंपल से पूछा जा सकता है, व्हाट इज मीन बाय क्षणिकवाद, ठीक है, ध्यान रखिएगा मोमेंटरिज्म, ठीक है, लेकिन यहाँ पर इस प्रकार से नहीं लिखेगा, उसको क्षणिकवाद को ही लिखा जाएगा। तो यहाँ पर दो नंबर से लेकर आगे तक की संभावना है, अर्थात ये पूरा डू रहेगा, दो नंबर, चार नंबर, आठ नंबर, पंद्रह नंबर, बड़े नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे प्रतीत समुत्पाद से और अष्टांगिक मार्ग से, जिसमें आपको इसको एक्सप्लेन करना पड़ेगा। प्रतीत समुत्पाद है क्या, ठीक, ये चार आर सत्य की किस श्रेणी में आते हैं, तो दूसरे वाले में आते हैं, दुख समुदाय, दुख समुदाय में आते हैं। तो इस प्रकार से आपको इसको एक्सप्लेन करना है। सांख्य दर्शन आ जाइए, तो सांख्य दर्शन से ध्यान रखिएगा, ये सत्कार्यवाद ऑलरेडी पूछा जा चुका है, प्रकृति और पुरुष से भी प्रश्न पूछे जा चुके हैं इंडिविजुअली, ठीक है। तो आप इस चीज को ध्यान रखिएगा कि सत्कार्यवाद क्या है, तो ये डिफिनेशन भी है, तो दो नंबर में भी यहाँ से आपको प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है। सत्कारवाद क्या है करके इसको चार नंबर में भी दिया जा सकता है, तो थोड़ा सा उसको हमको ठीक उदाहरण सहित बताने का आपको मौका मिलेगा, ठीक है। और इस प्रश्न को अगर आपको ध्यान रखिएगा, ठीक, दो नंबर से चार नंबर के आगे, ठीक, इसके चांसेस कम है, ठीक, अर्थात इसमें से ठीक दो नंबर और चार नंबर के प्रश्न सामान्यतः पूछे जा सकते हैं। लेकिन ये जो प्रकृति और पुरुष है, अगर आपसे आपको केवल प्रकृति के बारे में पूछ सकता है, सांख्य का प्रकृति का अर्थ क्या है या सांख्य दर्शन में पुरुष का अर्थ क्या है, तो दो नंबर का और चार नंबर के दोनों यहाँ से संभावित हैं। लेकिन दोनों को कंबाइंड करके अगर पूछ दिया जाए, ठीक है, प्रकृति पुरुष का स्वरूप क्या है, तो ये आपका आठ नंबर और पंद्रह नंबर में जाएगा, ठीक है, आठ नंबर और पंद्रह नंबर में जाएगा। लेकिन इसके अंदर एक हिडन कंसेप्ट भी है, ध्यान रखिएगा। जब आप प्रकृति और पुरुष के को पढ़ेंगे तो इसमें आपका महत्व का सिद्धांत आएगा। महत्व अगर आपसे ऐसा पूछ दिया जाए महत्व क्या है, तो आप बोलोगे सर ये तो हमारे सिलेबस में नहीं है। है सिलेबस में क्यों है? क्योंकि प्रकृति और पुरुष है, प्रकृति और पुरुष के संयोग से महत्व बनता है और महत्व से आगे जाके विकास होता है, और उसी सिद्धांत को हम विकासवाद के नाम से जानते हैं। तो इसमें आपको विकासवाद भी शामिल है, विकासवाद शामिल है, और इस विकास में 25 ऐसे तत्वों का निर्माण होता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, जिसका निर्माण होना है आगे जाके, ठीक, छब्बीसवां तत्व जो है आपका, ठीक है, पुरुष रहेगा। तो इस प्रकार से हिडन में भी आपको बहुत सारे प्रश्न मिलेंगे। प्रश्न मिलेंगे के तात्पर्य अंदर में कुछ ऐसे सब टॉपिक्स होते हैं, ठीक, जिसको ये प्रश्न के रूप में आगे ला के रखते हैं। जैसे आपको ये सब पुस्तक सांख्य दर्शन का विकासवाद क्या है, और आपने उसको सीधा सीधा पढ़ा नहीं है, लेकिन हाँ अगर आपने बुक से पढ़ा है तो वो प्रकृति या पुरुष में विकासवाद का सिद्धांत आपको आराम से मिल जाएगा। या कोई भी किसी भी एक स्टैंडर्ड कोचिंग का जो नोट्स है, जैसे Competition Community का हमारा जो नोट्स है, उसमें वो सारी चीजें आपको मिल जाएंगी। चलिए अब ध्यान रखिएगा यहाँ पर, अच्छा यहाँ विकासवाद को दर्शाया गया है, चलिए कोई दिक्कत नहीं।
अब हमारा अगला सिद्धांत है योग दर्शन। योग दर्शन में यहाँ पर बहुत ही मतलब सीधा सीधा अष्टांग योग को इन्होंने सामने रख दिया है और ये चीजें हमारे एग्जाम में पूछी भी जा चुकी है। तो ध्यान रखिएगा, जैसे कि आपको ये बता दूं, अष्टांग योग में यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारण, ध्यान, समाधि। तो यहाँ पर यम को दो नंबर में पूछा जा चुका है, ठीक है, प्रत्याहार को भी दो नंबर में पूछा जा चुका है, साथ ही साथ समाधि क्या है और समाधि के भेद, और इस प्रकार से इसको चार नंबर आठ नंबर में भी किसी एक में पूछा गया है, इतना मुझको याद है। ठीक, कहने का तात्पर्य है कि ये टॉपिक से आपको इंडिविजुअली पूछा जा चुका है, अष्टांगिक योग को भी कंप्लीटली पूछा गया है। तो कहने का तात्पर्य है कि अष्टांग योग को इंडिविजुअली के साथ साथ कंप्लीटली भी पूछा गया और ये आगे भी आने की संभावना है। तो चलिए अब हम आते हैं न्याय दर्शन में। तो न्याय दर्शन में ध्यान रखिएगा, प्रमा क्या है, अप्रमा क्या है, असत्कार्यवाद। तो इसमें प्रमा को भी पूछा जा चुका है, ठीक है, और असत्कार्यवाद को भी पूछा जा चुका है। दो नंबर और चार नंबर में से किसी में पूछा, मतलब दो नंबर और चार नंबर में इसकी संभावना सबसे ज्यादा बनता है। ध्यान रखिएगा, प्रमा, अप्रमा, सत्कार्यवाद, असत्कार्यवाद, क्योंकि असत्कार्यवाद जो है न्याय दर्शन का है और सत्कार्यवाद आप ध्यान रखिएगा किसका है, ठीक है, सांख्य दर्शन का। दोनों अपोजिट थ्योरी है। ठीक, जैसे आप सत्कार्यवाद के बारे में लिखेंगे तो सत्कार्यवाद के अंदर अगर मान लीजिए वो आठ नंबर या पंद्रह नंबर का है तो आपको असत्कार्यवाद के बारे में भी एक लाइन में बताना पड़ेगा कि इस प्रकार का एक विपरीत सिद्धांत न्याय दर्शन के असत्कार्यवाद है, जिसमें इस इस प्रकार की मान्यता है। चलिए, वैशेषिक दर्शन में परमाणुवाद आपको बताना है कणाद का, ठीक है, यहाँ पर सिंपल सा है, यहाँ पर फैक्चुअल चीजें हैं, ठीक, बहुत ज्यादा आपको डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं पड़ेगा। चलिए, मीमांसा दर्शन में धर्म, अपूर्व, अपूर्व के सिद्धांत को पहले ही पूछा जा चुका है, ठीक। चलिए, अद्वैत दर्शन, अद्वैत वेदांत की बात है, ब्रह्म, माया, जगत और मोक्ष। तो मैं आपको बता दूं, कोई भी दर्शन का कोई भी अलग-अलग जो पॉइंट है वो सब इंटरलिंक्ड होता है, ठीक, आपस में एक दूसरे से रिलेटेड है। अगर आप इसके ब्रह्म विचार को पढ़ेंगे तो उसमें, ठीक, ब्रह्म विचार को पढ़ते पढ़ते माया का भी उल्लेख होगा, जगत का भी उल्लेख होगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ठीक, माया का उल्लेख होगा, जगत का भी, अर्थात एक कंसेप्ट जो है आपस में इंटरलिंक होता है एक दूसरे से। अगर आप कभी भी किसी भी प्रश्न को अटेम्प्ट कर रहे हैं, ठीक, तो अगर आप इस चीज को आंसर को ध्यान रखिएगा को रिलेट करके लिखें तो नंबर बढ़ने के चांसेस ज्यादा है। चलिए, कौटिल्य के सप्तांग सिद्धांत को पूछा जा चुका है, यहाँ पर ध्यान रखिएगा, ठीक, कौटिल्य के सप्तांग सिद्धांत जो है, ठीक, इसको पूछा जा चुका है और ये आगे भी पूछे जाने की संभावना है आठ नंबर चार नंबर में। मंडल सिद्धांत, ठीक है, इन्हीं का मंडल सिद्धांत है, ठीक है, किनका, कौटिल्य का। तो कौटिल्य के मंडल सिद्धांत भी हमारे पीएससी में पूछे जा चुके हैं। अगर एक हिसाब से ऐसा कहा जाए कि अभी तक, ठीक, इसमें से अधिकतर प्रश्न जो है वो प्रश्न पूछे जा चुके हैं। अब जो प्रश्न आएंगे तो सामान्यतः हम ये कहेंगे कि सामान्यतः इसमें से हेडिंग में के अंदर जाने का थोड़ा सा प्रयास किया जाएगा, ठीक है। लेकिन तो कमोबेश जो है सिलेबस से ही पूछा जाएगा। वहां पर आपको ठीक ध्यान रखिएगा, मेंस ऐसा पेपर होता है जिसमें से अगर आप पढ़ के जाते हैं बहुत अच्छे से तो उसमें से लगभग लगभग सब आपको आते रहता है, कुछ क्वेश्चन को छोड़ के, ठीक है। अब वहां पर आना या जानना मायने नहीं रखता है कि हाँ भाई मैंने सिलेबस कंप्लीट कर लिया है और जितने भी प्रश्न दिख रहे हैं, जैसे आप प्रश्न पलटेंगे, ठीक है, आपको हरा हरा दिखेगा, सावन का टाइप का हरा हरा, और आप क्या दिखोगे, ठीक है, आप वो हो जो उसको चरने वाले हो। ऐसा लगेगा कि अभी एक बार में सबको चर जाऊं, लेकिन होगा ऐसा नहीं, ठीक। जैसे आप लिखना चालू करोगे, ठीक है, जैसे आप लिखोगे, अगर आपका अभ्यास बढ़िया है, राइटिंग का आपने बहुत अच्छा से प्रयास किया है, प्रैक्टिस किया है, ठीक है, प्रीवियस ईयर को, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को आपने सॉल्व किया है, ठीक, साथ ही साथ आपने टेस्ट सीरीज दिया है, तो आपका जो पेन है ग्लाइड करेगा, ठीक है। अगर आपने इस प्रकार का अभ्यास नहीं किया है तो जानने के बावजूद भी आपको थोड़ा लिखने में ठीक कठिनाई महसूस होगी। तो इस चीज़ को आप जान लीजिए कि जानने का मतलब नहीं है, ठीक है, यहाँ पर ठीक करना है, करने का तात्पर्य है लिखना है, और लिखने का जो प्रैक्टिस है लिख के ही किया जा सकता है। सोच के, मैं ऐसा सोच रहा हूँ, मेरे को पता है कि असत्कार्य क्या, असत्कार्यवाद क्या होता है, इसको इस इस प्रकार से लिखा जाएगा, लेकिन जब लिखने की बारी आती है तो क्या उसको हंड्रेड परसेंट अप्लाई उसी प्रकार से किया जा सकता है? नहीं किया जा सकता। इसलिए मेंस होता है लिखने का और आपको लिखना पड़ेगा, ठीक, बिना लिखे आप जो है बच नहीं सकते। इसलिए एग्जाम से पहले टेस्ट सीरीज लगाइए, डिस्कशन कीजिए दोस्तों से, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा लिखने का प्रैक्टिस कीजिए, जिससे कि आपका लेखन शैली भी सुधर जाए, ठीक है, और आप कहना चाहिए कि हमारा हाथ खुल जाता है, ठीक, इस प्रकार से होना चाहिए, ठीक है। तो आपके राइटिंग जो है आसानी से सामने वाले को पढ़ाई पढ़ने में सुगम हो, इस प्रकार का राइटिंग हो, बहुत ही अच्छा। टाइपराइटर टाइप का राइटिंग नहीं भी होगा तब भी चलेगा, लेकिन सामान्यतः आप प्रयास कीजिए कि राइटिंग सही हो। लेकिन होता क्या है कि समय कम रहता है हमारे पास, तनाव भी रहता है और सारे पेपर यानी सारे क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने का भी प्रेशर होता है। इसलिए ठीक सामान्यतः यह देखा गया है कि जो भी व्यक्ति का जो राइटिंग होता है वो वहां पर नहीं बनता है, ठीक है, थोड़ा सा उसमें क्या होता है, कमी हमेशा देखा गया है। अब चलिए हम आगे बढ़ते हैं गुरु नानक के सिद्धांत को, सामाजिक नैतिक चिंतन का सिद्धांत। इस सिद्धांत में ध्यान रखिएगा ये दो नंबर का सिद्धांत नहीं है, क्योंकि ये कोई परिभाषा नहीं है। ये अगर आपसे कोई पूछ दे सामाजिक नैतिक चिंतन क्या है, तो सीधी सी बात है ये आपका बड़ा क्वेश्चन बनेगा, अर्थात यहां से आठ नंबर और ठीक पंद्रह नंबर के बनने के चांसेस हैं। अब आइए गुरु घासीदास के बारे में, तो यहां से प्रश्न पूछा जा चुका है, ठीक है, सतनाम पंथ की विशेषताएं, ये भी ध्यान रखिएगा यहां से, ठीक है, आपको बड़ा क्वेश्चन विशेष, जहां विशेषता हो गया, विशेषता को आप दो लाइन में तो नहीं लिख सकते या चार लाइन में नहीं लिख सकते। विशेषता अर्थात ये आठ नंबर और पंद्रह नंबर का क्वेश्चन, ठीक है, यहां से बनेगा। वल्लभाचार्य का पुष्टि मार्ग, स्वामी विवेकानंद का व्यवहारिक वेदांत, ठीक है, सार्वभौमिक धर्म, इसमें से ये प्रश्न पूछे जा चुके हैं, ध्यान रखिएगा। खासकर विवेकानंद का व्यवहारिक वेदांत को पूछा गया एग्जाम में, ठीक। तो यहाँ भी ये जो क्वेश्चन है, ठीक, यहाँ पर भी इसका मतलब ये आपका दो नंबर में तो नहीं है, ठीक, मोर देन टू नंबर्स में फिर से पूछे जाने की संभावना है। चलिए, श्री अरविंद का समग्र योग, ठीक है, ये भी पूछा जा चुका है। अतिमानस, ये भी पूछा जा चुका है। तो ये जो कंसेप्ट है, ठीक, इन सारे चीजों को आपको आसानी से देखना है, ठीक। होता क्या है कि कौन कितना नंबर में पूछा जा रहा है ये उतना मायने नहीं रखता है, आपको आ रहा है कि नहीं आ रहा ये मायने रखता है। तो अब हम इस डिस्कशन को कि दो नंबर में कौन पूछा जाएगा, चार नंबर में कौन पूछा जाएगा, आप पढ़ते समय इसको ध्यान नहीं देते हो, आप केवल पढ़ते समय पढ़ते हो, ठीक है। बात आता यह है कि जो जिस प्रकार का नेचर का है वो उसी प्रकार में पूछा जाएगा, तो आप दिमाग से अब, अब इस चीज को, ठीक है। चलिए, एक तो ये होता है कि इस प्रकार के एनालिसिस में, ठीक, बड़े क्वेश्चन को पकड़ने में आसानी होती है, तो आप बड़े क्वेश्चन को पकड़ लो, दो नंबर चार नंबर, ठीक है, ये जो है अंडरस्टूड है। अगर किसी भी चीज के बारे में आप जान रहे हो तो दो नंबर में आराम से लिख सकते हो, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। महात्मा गांधी का अहिंसा का सिद्धांत, सत्याग्रह, एकादश व्रत, ठीक, सामान्य चीजें हैं, ठीक, फैक्चुअल चीजें हैं, ठीक, और इन चीजों के बारे में आप जानते हैं सामान्यतः भी। चलिए, भीमराव आंबेडकर का सामाजिक चिंतन, ठीक, तो इस देखिए सामाजिक चिंतन ये दो नंबर का प्रश्न नहीं बनेगा क्योंकि फिर ये परिभाषा से संबंधित नहीं है, ठीक है। तो ये आपके चार नंबर या आठ नंबर या पंद्रह नंबर से प्रश्न बनने के चांसेस हैं, और ये प्रश्न जो है अक्सर जो है पूछे जाते हैं या जाने की संभावना है, क्योंकि ये जो है थोड़ा सा रेफरेंशियल है, ठीक है, वर्तमान समाज के परिप्रेक्ष्य में भी। अब हम आ जाते हैं वेस्टर्न फिलोसफी में। देखिएगा, इंडियन फिलोसफी में आपने क्या किया रहता है कि जैसे कि कुछ दर्शन को आप इतिहास में पढ़े हैं, खासकर जैन दर्शन और बौद्ध दर्शन, थोड़ा सा शंकराचार्य के बारे में आपके आपने सुना है, ठीक, आपका अद्वैत वेदांत, ठीक, द्वैताद्वैत, पुष्टि मार्ग, ये सब के बारे में सुना है। लेकिन ये जो आपका पेपर है ये कंप्लीट जो है आउट ऑफ बॉक्स रहता है उन बंदों के लिए या उन व्यक्तियों के लिए जो फर्स्ट टाइम अटेम्प्ट कर रहे हैं या फर्स्ट टाइम अपीयर कर रहे हैं। तो ध्यान रखिएगा, ठीक, यहाँ पर आपको क्या करना है, ठीक, जो चीज थोड़ा कठिन रहता है उसको आप छोटे में रूप में समझिए, बहुत बड़ा करके मत समझिए। जैसे कि मान लीजिए, ठीक, अगर आप दिल्ली जाना है, दिल्ली गए हो और दिल्ली के बारे में पूरा दिल्ली घूम के आप मेरे को बताओगे तो ठीक है, पूरा कंसेप्ट हो पहुंच रहेगा।
ठीक, तो आपको करना क्या है कि ठीक है, स्पेसिफिक चीजों के स्पेसिफिक चीजों के ही, ठीक है, बहुत ज्यादा आपको पर्सपेक्टिव नहीं घूमना, हर एक गली में नहीं घूमना है। अगर आप दिल्ली गए हो तो हर एक गली नहीं घूमना है, आपको मेन रोड रोड में घूमना है। तो यहाँ पर भी ध्यान रखिएगा, मेन रोड का मेरा तात्पर्य है प्लेटो का सद्गुण क्या है पहले ये जान लो दो नंबर में, ठीक, यानी कि आपसे पूछा जाए सद्गुण क्या है तो फट से बताओ, ठीक है। आपसे ये पूछा जाए कारणता सिद्धांत क्या अरस्तु का, तो आपको निकले, बहुत ज्यादा मेरे को चाहिए नहीं, मतलब शुरू की बात कर रहा हूँ, स्टार्टिंग की बात कर रहा हूँ, ठीक है, उसका पूरा व्याख्या, ठीक है, ये नहीं चाहिए। पहले होता क्या है वो तो जान लें, तब डेप्थ में जाएंगे, ठीक है। पहले तो हाथ पैर मारना जान ले, तब तो हम तैरना तैरने के लिए नदी में कूदेंगे, ठीक है। यहाँ पर हाथ पैर मारने का ही अभ्यास नहीं है, अब कूद जाते हैं नदी में तो क्या होंगे, डूब जाएंगे। तो ध्यान रखिएगा, पहली बार जब आप इस सिलेबस को पढ़े तो मैं आप मैं आपको सलाह ये दे रहा हूं कि पूरा पढ़ने का प्रयास ना करें। ऐसा नहीं है कि जैसे कि यहाँ समीक्षावाद दिया तो हम पूरा समीक्षावाद को पढ़े जा रहे हैं, आप उसका इंट्रोडक्शन वाले पार्ट को पढ़िए, सोचिए, ठीक है, और दोस्त है तो उसके साथ डिस्कशन कर लीजिए बस, ठीक है। अब आगे बढ़िए, हीगल के सिद्धांत में बोध क्या, सत्ता क्या है, तो यहाँ पर भी डेप्थ में नहीं, इनके जो ठीक दो लाइन चार लाइन के जो चीजें हैं पहली बार उसको पढ़ लीजिए। तो जब एक बार इसको आप पढ़ लेंगे पूरे तरीके से, दिमाग में एक बेसिक आइडिया बन जाएगा। देन आफ्टर इसको आप सेकेंड टाइम पढ़ेंगे तब उसको डेप्थ में पढ़िए। क्यों? ठीक है, अगर एक ही बार में पूरा डेप्थ जाने का प्रयास करेंगे तो संभावना है आप भटक जाए, संभावना है कि भटक जाए। वो मेरा एक परसेप्शन है, आपको आपको जैसा लग रहा है वैसा आप करने के लिए स्वच्छंद है, ठीक है। लेकिन सामान्यतः होता क्या है कि अचानक से कोई पूछ दे संदेहवाद क्या है, तो आपको यही याद नहीं रहेगा कि संदेहवाद का सिद्धांत किसका है, ठीक है, संदेहवाद का सिद्धांत किसका है, या आप ये भी भूल जाएंगे कि ये संदेहवाद का सिद्धांत ह्यूम का है। ध्यान रखिएगा किसका है, ह्यूम का, ये तक नहीं याद आएगा। तो इसलिए मैं आपको बोल रहा हूं पहले इसको बेसिक रूप से समझे कि वास्तव में संदेहवाद है क्या, ये किसका सिद्धांत है, समीक्षावाद है क्या, किसका सिद्धांत है, ठीक है, हेगल का बोध क्या होता है, सत्ता क्या होता है, ठीक है, इसका द्वंद्वात्मक प्रत्ययवाद क्या, बेसिक बेसिक चीजों को कम से कम शब्दों में समझने का प्रयास करें, अर्थात इसका इंट्रोडक्शन वाले पार्ट को पढ़ लें, ठीक, ज्यादा डेप्थ में शुरू में ना जाए। तो यहाँ पर भी उसी प्रकार का रणनीति अपनाना है, ठीक। तो ध्यान रखिएगा इसमें से अधिकतर चीजें उन वही चीजें हैं जो आपको प्रश्न में पूछे जा चुके हैं, ठीक है, ठीक, अधिकतर चीजें पूछे जा चुके हैं, लेकिन पढ़ना तो आपको है क्योंकि क्वेश्चन जो है रिपीट होगा। जो इस बार चार नंबर में पूछा गया है, मे भी उसको अगले बार आठ नंबर या पंद्रह नंबर में आपको वो मिल सकता है, ठीक है। जो जो क्वेश्चन दो नंबर में पूछे गए उसी को डिटेल में आपको आठ नंबर में भी मिल सकता है और पंद्रह नंबर में भी मिल सकता है। तो ध्यान रखिएगा, जैसे प्लेटो का सद्गुण क्या है, ये आपको सद्गुण सुनते ही केवल दो नंबर और चार नंबर का यहाँ प्रश्न बनता है, ठीक है। उसी प्रकार कारणता सिद्धांत, ये दो नंबर का नहीं है, ये चार नंबर का है और आठ नंबर का है, क्योंकि यहाँ पर अंदर में बहुत सारे कंटेंट है, बहुत सारे कंपोनेंट है, समझाना है और समझाना है जिस चीज को उसको दो नंबर में नहीं दिया जा सकता है, ठीक है, क्योंकि दो नंबर में उसी चीज को दिया जा सकता है जिसकी परिभाषा हमको लिखना हो, ठीक है, या उसका अर्थ बताना हो कि सद्गुण का अर्थ बताइए, तब आप वो दो नंबर में आएगा, या सद्गुण को परिभाषित कीजिए तब वो दो नंबर में आएगा। लेकिन आप कारणता सिद्धांत का अर्थ बताइए या कारणता सिद्धांत को परिभाषित कीजिए, ऐसा नहीं आता है। ठीक, कारणता सिद्धांत क्या है इतना ही पूछ दिया तो आपका चार नंबर या उससे आगे बढ़ गया। चलिए, संत एंसेलम का ईश्वर सिद्धि हेतु सत्तामूलक तर्क, ये भी पिछले एग्जाम में पूछा गया है। ठीक है, तो यहां से आपको प्रश्न पूछा जाएगा। ये आपका दो नंबर में नहीं बनता, ये चार नंबर और आठ नंबर या उससे आगे, चार भी कहे, चार से भी आगे आठ नंबर और पंद्रह नंबर का प्रश्न है। डेकार्ट का संदेह पद्धति, और मैं सोचता हूं, ये ऐसा क्वेश्चन है, ठीक है, जिसको आपको सोचना पड़ेगा, सोच के, ठीक, यानी आप पढ़े हैं, पढ़ने के बाद जब उसको सोचें या थोड़ा सा अप्लाइड किए हैं, ठीक है, इन सारी चीजों को, तब ये आपको बनेगा, ठीक है, नहीं तो संदेह पद्धति में आप खुद संदेह में फंस जाओगे, ठीक। और ये ध्यान रखिएगा, ठीक है, मैं सोचता हूं बोल के आप सोचते रहेंगे और ये आपको समझ नहीं आने वाला है। तो ये ऐसा प्रश्न है, आप थोड़ा सा इसको मार्क कर लीजिए, ठीक है, इसको आप संदेह पद्धति को फ्लो चार्ट के माध्यम से बहुत अच्छे तरीके से कंसाइज वे पे रखिए, ठीक है। मैं सोचता हूं इसका अर्थ क्या है, इसको भी बहुत ही कंसाइज रूप में रखिए, ज्यादा लंबा करने का प्रयास मत कीजिए प्रारंभ में, ठीक है। चलिए, स्पिनोजा का द्रव और सर्वेश्वरवाद, सर्वेश्वरवाद प्रश्न पूछा जा चुका है और ये सर्वेश्वरवाद का परिभाषा भी पूछा जा सकता है, ध्यान रखिए दो नंबर चार नंबर में इसके पूछे जाने की पूरी संभावना है। चिदुणुवाद क्या है, चिदुणु क्या है पहले ये भी पूछा जा सकता है, what is mean by monads, ठीक है, और चिदुणुवाद क्या है ये भी पूछा जा सकता है। लेकिन पिछले पेपर में चिदुणु की विशेषताएं पूछी थी, सॉरी विशेषता नहीं, चिदुणु की कैटेगरीज पूछी थी, ठीक, मोनेड्स जो है वो कितने कैटेगरीज में पाए जाते हैं, ठीक, तो ध्यान रखिएगा चिदुणुवाद से ये प्रश्न पूछा गया है और कैटेगरी पूछा यानी चार नंबर आठ नंबर का वो प्रश्न जाता है। तो यहां से दो नंबर चार नंबर आठ नंबर का प्रश्न बनेगा, उससे बड़ा नहीं बनेगा, ठीक है। पूर्व स्थापित, ध्यान रखिएगा, पूर्व स्थापित, पूर्व स्थापित सामंजस्य का नियम, ठीक है, ये किसका है तो लाइबनिज का है। इसी चिदुणुओं के अंदर पाया जाता है, ध्यान रखिएगा, ठीक, चिदुणु के अंदर ही, ठीक है, अर्थात मोनेड्स के अंदर ही पूर्व स्थापित सामंजस्य का नियम पाया जाता है, ठीक, सिंपल सा है, इसको आप पढ़ेंगे अपने सिलेबस में। ला का देखिएगा, ला का ज्ञान मीमांसा आप हमारे सिलेबस में दिया है। ज्ञान मीमांसा अर्थात ज्ञान क्या है, ज्ञान का सोर्स क्या है, ठीक, ज्ञान किस प्रकार से प्राप्त किया जा सकता है, क्या वह ज्ञान जो है रियल है या अनरियल है, इन सारी चीजों का चर्चा जो है ज्ञान मीमांसा के अंतर्गत किया जाता है। अर्थात ये दो नंबर का प्रश्न बनेगा ही नहीं, ठीक, सामान्यतः चार नंबर का भी नहीं बनेगा, लेकिन चार से आठ में इसको दिया जा सकता है, तो दो नंबर में तो बेसिकली नहीं बनेगा, चार और आठ में दिया जा सकता है, ठीक है। बर्कले का सत्ता अनुभव मूलक है, ठीक है, तो ये जो है आपका एक हिसाब, एक स्टेटमेंट है और इसको आपको सिद्ध करना है यानी व्याख्या करना है, और व्याख्या करने का मतलब दो नंबर से कट गया, ठीक है, और लगभग लगभग चार नंबर से भी कट गया, क्योंकि चार नंबर वाले में आप क्या व्याख्या करेंगे, ठीक है, क्योंकि वहां पर आपको शब्द सीमा ही, ठीक है, बहुत कम है। चार नंबर में हमारी शब्द सीमा साठ है और व्याख्या जो साठ में बड़ा मुश्किल है, ठीक है। तो चलिए पूछ दिया जाएगा, अच्छी बात है, लेकिन यहाँ पर प्रश्न सामान्यतः आठ नंबर का बनता है, पंद्रह नंबर का नहीं बनेगा, ठीक है। चलिए ह्यूम का संदेहवाद ये आपको दो नंबर चार नंबर में भी पूछा जा सकता है, ठीक। कांट का समीक्षावाद भी दो नंबर चार चार नंबर में पूछा जा सकता है, लेकिन आठ नंबर में अगर ये आपको पूछा जाएगा तो समीक्षावाद के साथ साथ आलोचना, मतलब समीक्षावाद के साथ साथ, ठीक है, अगर ये पूछा गया तो इसको आपको ध्यान रखिएगा, दो चीजों को जोड़ेगा, यानी इससे पूर्व के दो सिद्धांत हुआ करते थे, बुद्धिवाद और अनुभववाद, उनको जोड़ के ये पूछा जा चुका है, ठीक, कि कांट का ये जो समीक्षावाद है, बुद्धिवाद और आपका आ, क्या कहना चाहिए, बुद्धिवाद और अनुभववाद, उससे तुलनात्मक पर्सपेक्टिव में ये प्रश्न पूछा गया, तुलनात्मक में, अर्थात जैसे तुलनात्मक पूछ दिया तो उसका कैटेगरी बदल गया, चार नंबर से वो शिफ्ट होकर आठ नंबर में जाएगा। हीगल का बोध और सत्ता पूछेगा तो दो नंबर चार नंबर में चांसेस है। द्वंद्वात्मक प्रत्ययवाद ये दो नंबर में नहीं पूछा जा सकता, हाँ परिभाषा पूछा जा सकता है, लेकिन अगर इसको लिखना है, एक्सप्लेन करना है तो दो चार आठ में ये जा सकता है, ठीक है। केवल द्वंद्वात्मक प्रत्ययवाद है क्या, ठीक, तो तब भी ये दो नंबर बड़ा मुश्किल है, ठीक। द्वंद्वात्मक प्रत्ययवाद है क्या, इसको तीन लाइन में लिखना मुश्किल है, लेकिन परिभाषा के रूप में इसको पूछा जा सकता है। चलिए ठीक, ब्रेडले का प्रत्ययवाद, ठीक, ये पूछा जा सकता है, ये भी आपके पूरे स्कोप बनते हैं दो और चार के। वस्तुवाद का भी यही बनता है दो और चार के, आठ में भी जा सकता है। ए जे एयर का सत्यापन सिद्धांत, ये जो है आपका दो नंबर का नहीं है, ठीक है, सत्यापन सिद्धांत है, पूरी की पूरी थ्योरी है। तो यहाँ से दोस्तों आठ नंबर और पंद्रह नंबर के प्रश्न बनने के पूरे चांसेस है, ठीक है। यहाँ पर दो नंबर और चार नंबर के बहुत कम चांसेस है। सत्यापन सिद्धांत के अंतर्गत कोई भी एक चीज को उठा के भले यहाँ पर दो नंबर में पूछा जा सकता है, अंदर की चीजों को, कंपोनेंट को, ठीक है। लेकिन जैसे कि आपको वियना सर्कल के बारे में पूछा जा सकता है, वियना सर्कल क्या है, ठीक है, वियना सर्कल में किस किस प्रकार के निर्णय लिए गए थे, ठीक, तो इस प्रकार से यहाँ पर प्रश्न पूछा जा सकता है दो नंबर में। लेकिन जैसे ही सिद्धांत की बात करेंगे, थ्योरी की बात करेंगे, वहां पर आप आठ नंबर और पंद्रह नंबर की तैयारी करके जाएं। चलिए, जॉन डीवी का व्यवहारवाद, तो ये दो और चार में ठीक बैठता है, ठीक। आ जाइए अगला देख लेते हैं, सार्त्र का अस्तित्ववाद, ठीक, ये भी आपका दो नंबर चार नंबर में डिफिनेशन के रूप में पूछे जाएगा, ठीक है, या पूछा जाता है, ठीक। धर्म का अभिप्राय क्या है, अब अभिप्राय तो यहाँ पर अब धर्म की परिभाषा से भी पूछा जा सकता है, परिभाषा तो परिभाषा पूछा जाएगा तो ये दो नंबर में भी आएगा, चार नंबर में में भी आएगा। तो धर्म के बारे में, केवल धर्म के बारे में पूछेगा दो नंबर और चार नंबर में। अभिप्राय, धर्म है क्या, ठीक, धर्म का अर्थ आप क्या समझते हैं, ठीक, धर्म से संबंधित ध्यान रखिएगा, धर्म और दर्शन में क्या अंतर है, इस प्रकार के प्रश्न जो है सामान्यतः पूछे जाते हैं, ठीक है। धर्म दर्शन का नैतिक मूल्य, चलिए ये भी प्रश्न, लेकिन ये दो नंबर के हिसाब से नहीं है, ये आपको जाएगा तो आठ नंबर में जाएगा और पंद्रह नंबर में, क्योंकि धर्म दर्शन का नैतिक मूल्य ये आपका लंबा क्वेश्चन बनेगा, बड़ा क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। सेम चीजें यहाँ पर, नैतिक दुविधा, ठीक, यहाँ पर आ जाएगा, नैतिक मूल्य और नैतिक दुविधा शामिल कर लीजिए। प्रशासन में नैतिक तत्व, ये पूछा गया प्रश्न है, और ये जो चीजें हैं दो नंबर के हिसाब से नहीं है। जैसे ही इस प्रकार के चीज पढ़ेंगे, जैसे प्रशासन में नैतिक तत्व, सत्यनिष्ठता, उत्तरदायित्व एवं पारदर्शिता, ठीक, तो इंडिविजुअली आपसे यह पूछा जा सकता है प्रशासन में उत्तरदायित्व का क्या अर्थ है, प्रशासन में पारदर्शिता का क्या अर्थ है, या प्रशासन में सत्यनिष्ठता का अर्थ क्या है, तब ये दो नंबर और चार नंबर में पूछा जाएगा। लेकिन कंबाइंड पूछा जाएगा तो आठ नंबर और पंद्रह नंबर के प्रश्न यहाँ से बनेंगे, निश्चित बनेंगे। तो ध्यान रखिएगा, ये हो गए हमारे, ठीक, CGPSC का जो सिलेबस है उस सिलेबस के बारे में सामान्य जानकारी। तो मेरा फिर से आपको कहना है, नंबर में आप दो नंबर में कौन है उसको जान मत ध्यान दीजिए, ठीक है, आठ नंबर और पंद्रह नंबर में कौन है उसको ध्यान दीजिए, क्योंकि अगर आठ नंबर और पंद्रह नंबर में कौन है उसको आप ध्यान देंगे तो दो नंबर और चार नंबर की तैयारी ऑटोमेटिक हो जाएगा। जैसे कि ध्यान ध्यान रखिएगा, जैसे कि मैं आपको बता दूं, मैं आपको बता दूं जैसे कि यहाँ पर पूर्व स्थापित सामंजस्य के नियम है, ठीक, तो यहाँ से एक बड़ा प्रश्न भी आठ नंबर का प्रश्न पूछने की संभावना है। लेकिन जैसे ही मैं आपको पूर्व स्थापित, ध्यान रखिएगा, स्थापित हो गया, स्थापित, स्थापित, जैसे ही मैं ये पूर्व स्थापित सामंजस्य के नियम को पढ़ूंगा तो मैं ऑटोमेटिक चिदुनु को पढ़ूंगा, चिदुनुवाद को पढ़ूंगा, ठीक है, तब कहीं जाके ये वाले सिद्धांत कंप्लीट होगा। कहने का मतलब आठ नंबर और बारह नंबर के हिसाब से पढ़ने से दो नंबर चार नंबर की तैयारी स्वतः हो जाती है। लेकिन ठीक है, दो नंबर और चार नंबर को इतना हल्के से नहीं लेना है, ठीक है, दो नंबर और चार नंबर को कैसे डील करना है वो भी मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक। तैयारी तो भले इस प्रकार से हो सकती है, ठीक, ऐसा नहीं है कि आप उसको दो नंबर के हिसाब से जानो ही ना, आप इसको दो नंबर के हिसाब से कंक्रीट वे पे जानना, लेकिन सामान्यतः जब पहली बार आप पढ़ेंगे तब की बात बता रहे हैं, ठीक। पढ़ने समय की रणनीति, लिखने के समय की रणनीति के बारे में अब चर्चा करता हूं। अब आपको यह बता रहा हूं कि जो परिभाषा किताब में दिया गया है, अगर आप उसको एज इट इज लिखने का प्रयास करेंगे तो अधिक से अधिक नंबर मिलने के चांसेस है। यहाँ यूपीएससी टाइप का अपना आंसर जो है, ठीक है, लिखने का प्रयास में थोड़ा सा सतही लगेगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। यूपीएससी में अक्सर ये कहा जाता है कि जो आप जानते हो, जो भी आपने सिद्धांत पढ़ा उसको टेक्स्ट बुक रूप में ना लिखो, ठीक है, उसको अपने हिसाब से लिखो तो वहां नंबर मिलता है। तो वो हम मान सकता हूं कि यूपीएससी के यूपीएससी के हिसाब से वो ट्रेंड सही है। लेकिन हमारा जो CGPSC है, ठीक है, ये जो CGPSC है थोड़ा सा वो क्या है, ट्रेडिशनल चीज है, यानी कि आपने जो याद किया है, जो सिद्धांत, उसको अच्छा सा लिख दें तो आपको पूरा नंबर मिलने के चांसेस है। लेकिन याद नहीं है तो आप उसको, ठीक है, सामान्य रूप से भी लिख सकते हैं। लेकिन याद रखिएगा, चिदुनुवाद है क्या, तो अगर चिदुनुवाद की अगर परिभाषा याद है तो पूरी भाषा एज इट इज आप लिख दीजिए, ठीक, ज्यादा बेहतर यही होगा। चलिए, ये हो गया हमारा यहाँ। अब हम चर्चा कर लेते हैं, सामान्यता चर्चा कर लेते हैं। ध्यान रखिएगा किस चीज की, तो एक हम स्पेस लेते हैं, एक स्पेस लेता हूं मैं यहां पर। अब यहां पर मैं इस चीज की चर्चा कर लेता हूं कि दो नंबर का जो प्रश्न है इसको कैसे डील करना चाहिए, दो नंबर के प्रश्न को कैसे डील करना चाहिए, चार नंबर के प्रश्न को कैसे डील करना चाहिए, आठ नंबर के प्रश्न को कैसे डील करना चाहिए, ठीक है। चलिए दस तो यहाँ पर नहीं है, लेकिन फिर भी दस और पंद्रह की भी हम चर्चा कर लेते हैं, ठीक है। बड़ा प्रश्न है तो उसका स्ट्रक्चर आप बना सकते हो, लेकिन जो छोटा प्रश्न है उसका स्ट्रक्चर बनाने में मुश्किल होता है। अब समझिए यहाँ पर, ठीक, जैसे कि मान लीजिए, ठीक है, monads, define monads, define monads, जैसे ये एक प्रश्न है, ठीक, अर्थात मोनेड को परिभाषित करें। तो मोनेड को परिभाषित करने के लिए आपको यह भी बताना पड़ेगा कि मोनेड का सिद्धांत किसने दिया है, ठीक है, और मोनेड का सिद्धांत क्या है, और उदाहरण को मत छोड़िएगा। अधिकतर लड़के क्या करते हैं, अधिकतर अभ्यर्थी क्या है, डिफाइन मोनेड जैसे सुने तो सीधा सीधा इसका परिभाषा पर उतर जाते हैं, सीधा सीधा परिभाषा पर उतर गए। तो परिभाषा तो इसको लिखना है दोस्तों, इस चीज को ध्यान रखिएगा, लेकिन आपको आपको आंसर को थोड़ा यूनिक बनाना है तो आपको यह भी बताना पड़ेगा कि यह सिद्धांत किसका है, ठीक है, इसने किस किस व्यक्ति ने इस सिद्धांत को दिया है। अर्थात इसके आपको, जैसे ये लाइबनिट्ज का सिद्धांत है, किसका है, तो लाइबनिट्ज। तो आपको लाइबनिट्ज के बारे में लिखना है कि मोनेड का सिद्धांत लाइबनिट्ज के द्वारा दिया गया है, जिसके अंतर्गत इसने मोनेड की परिभाषा इस प्रकार से की है और इसके अंतर्गत उदाहरण के रूप में ये ये रखा गया है। अर्थात आप परिभाषा देने के बाद आपको एग्जाम्पल देना है, तो दिमाग में आप बना लीजिए कि परिभाषा के साथ साथ एग्जाम्पल को मत छोड़िएगा। जैसे ही आप एग्जाम्पल लिखते हैं तो वो थोड़ा सा अप्लाइड हो जाता है, प्रैक्टिकल हो जाता है, ठीक है, मतलब जो क्वेश्चन पेपर चेक कर रहा है उसको चीजें देखने लग जाता है, अच्छा ये होता है मोनेड, अच्छा ये होता है ये सिद्धांत। तो ध्यान रखिएगा जो आपने लिखा है ठीक उसी से रिलेटिव, ठीक है, आपको यहाँ एग्जाम्पल देना है, ठीक है। और इसी एग्जाम्पल को बहुत सारे अभ्यर्थी जो है मिस कर जाते हैं। आप इसके लिए भी स्पेस बचा के चलिए, इसके लिए भी स्पेस बचा के चलिए। डिफाइन डिफिनेशन को एकदम कंसाइज वे पे, ठीक है, कॉन्क्रीट वे पे डिफाइन कीजिए। जैसे ठीक साइंस में होता है प्रकाश संश्लेषण क्या, हाँ तो प्रकाश संश्लेषण का परिभाषा आपको मुंह जुबानी लिख दीजिए उसको आप एज इट इज, क्या दिक्कत है, ठीक है। यहाँ पर भी लिख दीजिए लाइबनिट्ज का मोनेड है क्या, दो नंबर में हो गया, चार नंबर में है तो भाई थोड़ा सा आपको इसको स्ट्रक्चर यही रखना है, स्ट्रक्चर यही रखना है, आपको ये बताना है कि इसके प्रतिपादक कौन है, इसकी परिभाषा क्या है, ठीक है, और इसका एग्जाम्पल बताना है, लेकिन थोड़ा सा एक्सप्रेशन कर, मतलब थोड़ा सा व्याख्या करते हुए अंदाज को थोड़ा सा आपको बदलना है, अर्थात स्ट्रक्चर यही रखना है, आपको थोड़ा सा इसको क्या करना है, व्याख्या करना है। हाँ, अगर इसके कुछ मेरिट्स हैं, ठीक है, अगर इसके कुछ लाभ है तो उस लाभ हानि का या इसका विशेषता है तो इस विशेषता को भी आप लिख सकते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स, समझ में आ रहा है। तो विशेषता लिखें, दो नंबर, दो लाइन चार लाइन लिख सकते हैं अगर आपके पास जगह है तो, ठीक है। अगर जगह है तो आप इसमें लाभ के बारे में भी हल्का सा चर्चा कर सकते हैं, ठीक है, लाभ और हानि, लाभ और इसका हानि क्या है, ठीक है, या लाभ हानि यहाँ नहीं है तो ध्यान रखिएगा, ठीक है, इसके आप क्या उपयोगिता पे चर्चा कर सकते हैं, उपयोगिता, ठीक है, इस सिद्धांत की क्या उपयोगिता, या इसका ये भी नहीं चर्चा करेंगे तो इसका महत्व पे चर्चा कर सकते हैं कि इसका इंपॉर्टेंस क्या है, ठीक। और ये इतना नहीं करना है, ठीक, इसमें से किसी एक पार्ट को करना है, ध्यान रखिएगा। आप सोचोगे सब चार नंबर का है, स्पेस ही नहीं है, हाँ भाई तो नहीं है तो ठीक है, चलिए आपने लाइबनिट्ज को बता दिया, आपने इसका परिभाषा भी लिख दिया और इसके एग्जाम्पल को थोड़ा व्याख्यात्मक रूप में समझा दिया, मत लिखिए, कोई दिक्कत नहीं है, अगर ये नहीं लिखना है तो मत लिखिए, ठीक है, लेकिन इसमें से कोई एक चीज है तो उसको आप लिख दो तो ज्यादा बेहतर है। अब यही सेम चीज ध्यान रखिएगा, ठीक, इसी चीज को मैं डू कर लेता हूं, ठीक, डू अर्थात डू। अब यही चीज है आठ नंबर के प्रश्न में आपको पूछे जाएंगे तो आप इस चीज को आपको डालना है, ठीक। अक्सर ये देखा गया है कि आठ नंबर और पंद्रह नंबर के प्रश्न के दो पार्ट होते हैं, अर्थात प्रश्न रहेगा फिर क्वेश्चन मार्क, पीछे और एक क्वेश्चन रहेगा, ठीक, तो दो पार्ट। तो सामान्यतः ध्यान रखिएगा, आगे की बात कर रहा हूँ, ठीक, आठ नंबर, दस नंबर और पंद्रह नंबर के प्रश्न, खासकर दस न, दस नंबर और पंद्रह नंबर प्रश्न के दो पार्ट होते हैं, ठीक है। जैसे कि आपको इसी प्रश्न को मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक, व्हाट इज मोनेड, ठीक है, ऐसा लिखा जाएगा, ठीक, व्हाट इज मोनेड, ठीक है, यहां पर लिखा जाएगा describe its characteristics, describe its characteristics या फीचर्स, ठीक, अर्थात मोनेड क्या है, मोनेड की विशेषताओं पे, मोनेड के गुणों पे प्रकाश डालें, ठीक है। साथ ही साथ ये भी लिख सकता है, ठीक, मोनेड्स के प्रकार पे प्रकाश, प्रकार पर प्रकाश डालें, या यहाँ पर इसके आगे ठीक टाइप्स भी, टाइप्स पे भी चर्चा कर सकता है, ठीक, how many types of monads, इस टाइप से भी चर्चा कर सकता है। सामान्यतः ध्यान रखिएगा दस नंबर और पंद्रह नंबर के प्रश्न में इस प्रकार का बीच में क्वेश्चन मार्क रहेगा, फिर आगे एक और क्वेश्चन रहता है, तो वहां पर आपको पैराग्राफ को डिफाइन करना है। जैसे आप इस चीज को लिखें तो इसको एक पैराग्राफ में लिखें, हालांकि इसको भी आप सब डिवाइडेड कर सकते हो छोटे छोटे पैराग्राफ में, लेकिन जैसे आप इसको भी चालू कर रहे हो तो इसको चालू करने के लिए आपको फिर से पैराग्राफ को थोड़ा सा संयोजित रखना है, ठीक है। जैसे ही आप बड़े नंबर के क्वेश्चन लिख रहे हैं, ध्यान रखिएगा, जैसे आठ नंबर, दस नंबर, पंद्रह नंबर, तो इन सारे प्रश्नों में डायग्राम्स, डायग्राम, ठीक है, साथ ही साथ फ्लो चार्ट बना सकते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक, बना सकते हैं। जैसे कि आपने कैसे लिखा, ठीक है, परिभाषा लिख दिया, अब परिभाषा का लाभ, लाभ लिखा आपने, ऐसा ऐसा पॉइंट बना लिया, ठीक है, लाभ का यह महत्व आपने लिखा, इसके महत्व है, ठीक, इसका महत्व को हम दो तरीके से बांट सकते हैं, पहला तरीका जो है इस प्रकार से है, दूसरा तरीका इस प्रकार से है, तो इस प्रकार से फ्लो चार्ट बनेगा, ध्यान रखिएगा, इस प्रकार से फ्लो चार्ट बनेगा। जैसे प्रकृति या पुरुष सांख्य दर्शन का, ठीक है, द्वैतवाद क्या है, अगर आपसे ये पूछ दिया जाए सांख्य दर्शन का द्वैतवाद क्या है, तो आप कैसे लिखोगे? हाँ भाई, इसको मैं आप क्या करता हूँ, इरेज कर लेता हूँ, ठीक, इस वाले पोर्शन को इरेज कर लेता हूँ। सांख्य दर्शन का द्वैतवाद क्या है, तो आप यहाँ पर इस प्रकार से सांख्य लिखेंगे, ठीक है, आप लिखेंगे यहाँ पर द्वैतवाद, द्वैतवाद। और इस द्वैतवाद के तहत, ठीक है, ये जो है दो तत्वों को मानता है, पहला को मानता है प्रकृति और दूसरा को मानता है पुरुष, ठीक है, पुरुष। ये जो प्रकृति होती है ये होती है जड़, ठीक है, और ये जो पुरुष होता है ये होता है चेतन, ठीक, ध्यान रखिएगा, ये होता है जड़, ये होता है चेतन। तो इस प्रकार से आप क्या कर सकते हो, फ्लो चार्ट का डायग्राम बना सकते हो। तो जो एक ही नजर में जो एग्जामिनर है उसको क्लियर हो जाएगा, हाँ भाई इस ये सांख्य दर्शन की चर्चा करता है, सांख्य दर्शन का द्वैतवाद सामने वाले का क्लियर है, वो जान रहा है कि प्रकृति क्या है और पुरुष क्या है, ठीक, प्रकृति जड़ है, ठीक है, पुरुष जो है चेतन है। लेकिन इसमें से कौन सक्रिय है कौन निष्क्रिय है, दोनों के मिलने से क्या होता है, महत्व क्या होता है, दोनों के मिलने से विकास होता है, ठीक, ध्यान रखिएगा। और बाद में यही सिद्धांत जो है विकासवाद के नाम से, विकासवाद के नाम से जाना जाता है। तो ये छोटा सा चीज अगर बड़े नंबर के क्वेश्चन है, इसको एक साइड में अपना राइट हैंड साइड में लिख के रखें और इसी को फॉलो करें, इसी पाथ को फॉलो करें, तो वो एग्जाम के मतलब वो क्वेश्चन के रिलेटिव में, ठीक है, आपका एक बहुत ही अच्छा से फ्लो बनेगा। फ्लो चार्ट का मतलब होता है उसी फ्लो में आपको आंसर लिखना, या आप ऐसा कर सकते हो, ठीक है, एक बार जैसे भी बड़ा क्वेश्चन है तो आप सबसे लास्ट पेज में जो रफ वर्क होता है वहां पर एक छोटा सा, ठीक है, आप आप प्रयास कर सकते हो, या मैंने क्या कहना चाहिए, ठीक, फ्लो चार्ट बना सकते हो आपके लिए, ठीक है, हाँ भाई मेरा आंसर का पैटर्न इस इस प्रकार का रहेगा। और उसको जब आप अप्लाई करो, जब क्वेश्चन पेपर में अप्लाई करो, जिस जगह पे आपको आंसर लिखना है, तब आपको थोड़ा सुधरा हुआ रूप मिलेगा, ठीक है। आप जब, ठीक, जब सेकेंड टाइम उसको, समय का अभाव है, लेकिन जैसे ही आप पंद्रह नंबर और दस नंबर के प्रश्न को अटेम्प्ट करते हैं तो ध्यान रखिएगा रफ वाले पेज में जाएंगे, ठीक, तो आपका जो आइडिया का फ्लो क्या होगा उस चीज को लिखिए, जैसे निबंध में फ्लो होना चाहिए, ठीक है, तो यहाँ पर भी उसी प्रकार का आपको फ्लो को लिखना है, अर्थात फ्लो चार्ट बनाना है, आपको एक छोटा सा सिनॉप्सिस बनाना पड़ेगा इसी प्रकार से। हाँ भाई मैं पहले लिखूंगा सांख्य क्या है, ठीक, उसको द्वैतवाद क्या है, द्वैतवाद को डिफाइन करेगा करूंगा, या द्वैतवाद के अंतर्गत क्या क्या शामिल है, तो यहाँ पर प्रकृति पुरुष लिखने के बाद में प्रकृति को डिफाइन करूंगा, पुरुष को डिफाइन करूंगा, ठीक, फिर ये बताऊंगा प्रकृति के गुण क्या है और पुरुष के गुण क्या है, ठीक, जब सारी चीजों की चर्चा हो जाएंगी तब ये बताऊंगा कि इन दोनों के संयोग से विकास होता है और विकासवाद का सिद्धांत के नाम से जाना जाता है, ठीक, जिससे ठीक प्रकृति का निर्माण होता है, क्रिएचर का निर्माण होता है। वास्तव में ठीक इसी प्रकृति से ये विश्व का निर्माण होता है, पुरुष जो है केवल सहायक होता है। तो ये आपका पूरा फ्लो होगा। जब आंसर जो एनालिसिस करने वाला व्यक्ति जो है, चेक करना व्यक्ति, चेक करने वाला व्यक्ति इसको चेक करेगा तो वो उसको पूरा आंसर एक फ्लो में मिलेगा, मजा आएगा उसको भी पढ़ने पे, इंजॉय करेगा आपको आपके आंसर को, साथ ही साथ देखेगा कि हाँ इस बंदे ने इस प्रकार से लिखा है, ठीक, नंबर आराम से मिलेगा।
आप जितना कठिन तरीके से लिखेंगे, सामने वाले को जितना समझाने में वो अपना दिमाग लगाएगा, ठीक है, तो वो समझो कि आपका नंबर कम हो रहा है। वो जितना आसान तरीके से आपके आंसर को पढ़ के समझ जाए, हाँ भाई ये रहा आंसर, हाँ चलो बहुत आसानी तरीके से समझ में अच्छे से नंबर मिलेगा। क्यों? आंसर का तो मतलब वही है ना कि जो प्रश्न दिए गए हैं उस प्रश्न को सामने वाले को आप कितने अच्छे तरीके से आसान रूप में, ठीक है, कन्वे कर रहे हो, दे रहे हो या बता रहे हो। चलिए ये हो गया हमारा किसकी चर्चा, ठीक। तो किस प्रकार से फ्लो चार्ट बनाना चाहिए। अब यहाँ पर साइंस नहीं है तो मैं यहाँ पर डायग्राम भी बनाया जा सकता था। डायग्राम का मतलब ये हो जाएगा जैसे पाचन तंत्र का डायग्राम। अब हम चर्चा कर लेते हैं कुछ प्रश्नों पे, ठीक। प्रश्न लिखना कैसा है, बात तो हमने भी थ्योरेटिकल बहुत कर लिया, ठीक। जैसे कि ये 2021 का प्रश्न है, दर्शन का क्या अर्थ है। अगर आप ध्यान रखेंगे, जैसे आप पूरा प्रश्न पढ़ लिए, पूरा प्रश्न पढ़ने के बाद, ठीक है, हम क्या सोचते हैं, ध्यान रखिएगा, जैसे आप तैयारी करके गए हैं अभ्यर्थी, आप एक बार थोड़ा सा पढ़िए इसको, प्रैक्टिकल करते हैं। दर्शन क्या है, वाह वाह आता है अपने को। स्यादवाद क्या है, इसको तो मैं दुनक दूंगा, चलो। सत्कार्यवाद क्या है, अरे सर इसको तो मैं पूरा बना लूंगा, निचोड़ दूंगा। अनेकांतवाद, मैं खुद अनेकांतवाद का हिस्सा हूं। अच्छा यम क्या है, उसको तो मैं पढ़ा हूं। साधन चतुष्टय है, इसको तो गजब का लिखूंगा। बौद्ध दर्शन का कारण, अरे सर मैं तो खुद बौद्ध हूँ। प्रत्याहार क्या, अरे सर अब आपको क्या हो गया, पेपर देख के आपको हरा हरा दिख गया, चारा टाइप का, यानी कि अब जैसे आप इस क्वेश्चन पेपर दिखा आपको डिप्टी कलेक्टर पोस्ट दिख जाता है, दिखता है कि नहीं दिखता है? प्रीलिम्स में भी वैसा ही होता है। पेपर फर्स्ट में, ठीक है, जब आप एक बार पांच मिनट में पेपर आप पलटते हो तो आपको आपका प्री निकलता हुआ दिखाई देता है, लेकिन जैसे बनाते बनाते जाते हो, ठीक है, वो पोस्ट थोड़ा सा नीचे खिसकता हुआ जाता है, ठीक है। जब घर से बाहर, मतलब बाहर रूम के, मतलब बाहर कहना चाहिए एग्जाम हॉल के बाहर तक जाते हो, तब तक थोड़ा स्थिति क्लियर हो जाता है कि होना क्या है। चलिए अब हम चर्चा कर लेते हैं, ठीक है। आप उसके सावन के जो हरियालीपन है उससे बाहर आना है, हरियालीपन से बाहर आइए, ठीक है। अब आपको रियल में करना है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज को समझना है, ठीक। सबसे पहले यह समझिएगा आपके पास समय कम है, समय कम है, ठीक है, समय कम है और इसी कम समय में आपको सोचना भी है, सही तरीके से सोचना है, और आप जो सोच रहे हैं उसी को आपको लिखना भी है, ठीक है। लेकिन ध्यान रखिएगा गलती हो जाती है, सोचे कुछ और रहते हैं, लिख और कुछ देते हैं, क्योंकि ठीक, मतलब वहां पर देखिए दो चीजें होती है, ठीक है, तेज चलाना और बहुत तेज चलाना, ठीक, लेकिन लापरवाही पूर्वक चलाना और तेज चलाने में अंतर है। तेज चलाना और लापरवाही पूर्वक चलाने में अंतर यह है कि अगर आप तेज गाड़ी चला रहे हैं, ठीक, लेकिन आपने मॉनिटर करा, सब तरफ आप देख रहे हैं कोई आ रहा है कोई जा रहा है, ठीक है, सौ की स्पीड में आप जा रहे हो। और लापरवाही का मतलब ये हो गया कि एक्सीलेटर दबाए हो, ठीक है, केवल आप अपना एंजॉय करते हुए जा रहे हो, आप ये नहीं देख रहे हो कि कौन हमको ओवरटेक कर रहा है, कौन आगे जा रहा है, तो इसमें क्या हो, दुर्घटना के चांसेस है। सेम चीज यहाँ पर है, ठीक, सेम चीज यहाँ पर है, यहाँ पर आपको दुर्घटना से बचना है तो आपको, ठीक है, हर एक क्वेश्चन के लिए टाइम सेट करके रखना, आपका घड़ी जो आपके सामने रहे और उस टाइम सेट के अलावा आपको नहीं जाना है, क्योंकि अगर ट्रेन शुरू स्टेशन में लेट हो गया तो अंतिम स्टेशन तक पहुंचने में उसको लेट होगा। अगर आप शुरू में लेट हो गए इस प्रश्न में तो आपकी उसकी भरपाई इसमें करना होगा, अगर इसमें भी लेट हो गए तो उसकी भरपाई इसमें करना होगा। और आपको लगा कि आगे जाके कि मेरा समय कम बचा है तो मैं बिल्कुल बता रहा हूं आपका जो मन है विचलित होगा और आपका आता हुआ प्रश्न जो आप गलत कर दोगे। तो इसी को कहते हैं टाइम मैनेजमेंट। ठीक है, ओवरऑल इसी को हम क्या कहते हैं, टाइम मैनेजमेंट। टाइम मैनेजमेंट। अब ये कैसे करोगे भाई टाइम मैनेजमेंट, इसको कहां से सीखोगे? आईआईएम रायपुर, ठीक, या आईआईएम कहां, वाशिंगटन, कहां से सीखोगे इसको? ठीक है, वाशिंगटन में नहीं है, ठीक है, कहां से सीखेंगे इस टाइम मैनेजमेंट को? तो इस टाइम मैनेजमेंट को आपको सीखना है, ठीक है, जब आप क्वेश्चन पेपर बना रहे हो, ठीक, चाहे वो घर में लिख रहे हो, चाहे आप टेस्ट सीरीज लगा रहे हो, तो टेस्ट सीरीज को थोड़ा सीरियसली लीजिए, ठीक, with in a time limited में आप प्रयास कीजिए कि ये सारे प्रश्नों का उत्तर आप लिख सकें, ठीक है, with a good quality of hand writing and good quality of answer delivery. तो दोनों चीजों को ध्यान रखना है, ठीक, good quality of answer writing होना चाहिए, डिलीवरी उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और उसमें भी आप थोड़ा डेकोरेटिव कर लो, डेकोरेशन कर लो, अर्थात फ्लो चार्ट बना लो, ठीक है, कुछ एग्जाम्पल्स दे दो, तो ये सारी चीजों को भूलना नहीं। एग्जाम्पल को तो मत भूलिएगा, दो नंबर का हो, चार नंबर का हो, आठ नंबर, सब हमें एग्जाम्पल आप डालिए, रिलेटिव एग्जाम्पल ना, ऐसा नहीं कि जबरदस्ती का एग्जाम्पल। तो ध्यान रखिएगा, टाइम मैनेजमेंट को मैं मानता हूं मेन परीक्षा में, मुख्य परीक्षा में, ठीक, टाइम मैनेजमेंट ही सबसे इंपॉर्टेंट होता है। और दूसरा व्यक्ति का ये हाथ, ठीक, ये हाथ जो आपका ढाई किलो का हाथ है ना, ठीक, वहां पर थोड़ा फ्लो में चलना चाहिए, समझ में आ रहा है? तो दर्शन क्या है, आप इसको कैसे लिखोगे, क्या है दर्शन, ठीक, अब कितना देर में लिखोगे ये भी मायने रखता है ना। हाँ, दर्शन क्या है, हाँ चले लिख दिए कि दर्शन जो है, ठीक है, दर्शन शास्त्र के शाखा है, दर्शन का अर्थ होता है देखना, ठीक, सामान्यतः तो दर्शन का अर्थ वही होता है, दर्शन का अर्थ होता है देखना, ठीक है, तो आप वहीं से चालू कर दीजिए, ठीक। दर्शन का अर्थ बोला, दर्शन शास्त्र नहीं पूछ रहा है, तो दर्शन का अर्थ देखने से होता है, अर्थात जो हम अपनी आंख से देखते हैं उसी को हम दर्शन कहते हैं, ठीक, जो प्रत्यक्ष हो, आंख के सामने हो, जो भी वस्तु उसको दर्शन करते हैं। अब जब इसको एक लाइन में लिख लें तब लिखिए कि इसी दर्शन से दर्शन शास्त्र बनाए, जबकि दर्शन शास्त्र का अर्थ होता है, दर्शन शास्त्र में दर्शन का अर्थ होता है, ठीक है, ज्ञानेंद्रियों से देखना, आंखों से देखना नहीं, ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से जो हमको ज्ञान प्राप्त होता है उसी को हम दर्शन कहते हैं। दर्शन के दो डेफिनेशन, एक डेफिनेशन केवल आंख से देखना, आंख भी ज्ञानेंद्रिय है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, आंख भी ज्ञान इंद्रिय है, लेकिन इसमें से केवल एक ही प्रकार से मिलता है, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पर देख रहा हूँ, आपको देख रहा हूँ कि आप सामने में क्या है, ये मोबाइल है, इसको देख रहा हूँ, तो केवल इसी को देखना नहीं होता है, ठीक है, मैं स्पर्श करके भी छू सकता हूँ, समझ में आ रहा है ना। तो देखने का मतलब दर्शन का ध्यान रखिएगा, प्रत्यक्ष का मतलब हो गया प्रतिधन अक्ष, यानी आंख के सामने, ठीक, उसी को केवल हम नहीं कहेंगे, ज्ञान इंद्रियों से प्राप्त ज्ञान को भी हम क्या कहते हैं, प्रत्यक्ष कहते हैं। तो आप दर्शन शास्त्र में इसको डिफाइन कर सकते हैं। स्यादवाद क्या है, तो स्यादवाद किसका सिद्धांत है, सबसे पहले आपको जानना है, तो स्यादवाद जैन का सिद्धांत है। तो आप ये डिफिनेशन दो नंबर का प्रश्न है, तो जैन दर्शन देखिए, आप ऐसे लिखिए, स्यादवाद जैन दर्शन का प्रमुख सिद्धांत है। स्यादवाद ज्ञान की सापेक्षता का सिद्धांत है, जिसमें यह बताया गया है कि किसी भी व्यक्ति का ज्ञान संपूर्ण नहीं होता, पूर्णतः सत्य नहीं होता, सभी का ज्ञान सापेक्ष होता है। ये शब्द जैसे लिखेंगे सापेक्ष, अंडरलाइन कर दीजिए, ठीक है, सापेक्ष यानी स्यादवाद ज्ञान की सापेक्षता का सिद्धांत है। तो ये जो है आपका दो लाइन भी नहीं गया, ठीक है, और दो लाइन में लगभग आपका पूरा हो गया। फिर आप लिखिए, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब इसके बाद आप लिख सकते हो भाई बाकी चीजें, मेन कोर कंटेंट को पहला लाइन को मैं बता दिया हूं। चलिए, जैसे कि सत्कार्यवाद से आप क्या समझते हैं, समझ में आ रहा है ना, सत्कार्यवाद से आप समझते हैं। सत्कार्यवाद किसका, किसका सिद्धांत है, सांख्य का। पहले तो ये लिखिए, सत्कार्यवाद सांख्य का प्रमुख सिद्धांत है, जिसके अनुसार यह मान्यता है कि जो कार्य होता है, ठीक, वह कारण में छुपा होता है, अर्थात कारण से ही कार्य की उत्पत्ति होती है। अर्थात हम ये कह सकते हैं कि सत्कार्यवाद जैन सांख्य दर्शन का कार्य कारण सिद्धांत है, ठीक है। जगह बचा हो तो आप लिख सकते हैं कि ठीक, सत्कार्यवाद का सिद्धांत जो है विज्ञान की मान्यता को मानता है, क्योंकि विज्ञान भी यह मान्यता है कि प्रत्येक कार्य का कोई ना कोई कारण अवश्य होता है, ठीक है। दो नंबर, दो लाइन, तीन लाइन तक पहुंच गया। अब इसके बाद फिर आप अपना स्किल दिखाइए। चलिए अब आ जाइए अनेकांतवाद। अनेकांतवाद, ठीक, अनेक वस्तुएं हैं, किसका सिद्धांत है, ठीक है, बौद्ध धर्म का सिद्धांत है। बौद्ध धर्म में अनेक वस्तुओं की मान्यता रखा गया है, ठीक, अनंत धर्मकम वस्तु। और ध्यान रखिएगा विश्व में अनेक वस्तुएं हैं और प्रत्येक वस्तु में अनंत धर्म है, अनंत गुण है। अगर किसी भी प्रश्न में ध्यान रखिएगा उत्तर में अगर आपने पढ़ा है संस्कृत का कोई श्लोक है तो सबसे पहले उसको आप लिखिए। आपको लिखना है कि अनेकांतवाद बौद्ध दर्शन का केंद्रीय सिद्धांत है, ठीक है। इसमें यह कहा गया है कि ध्यान रखिएगा, यह इसमें कहा गया है कि अब यहाँ पर इन्वर्टेड कोमा में लिखिए अनंत धर्मकम वस्तु, अर्थात विश्व में प्रत्येक, विश्व में अनेक वस्तुएं हैं और प्रत्येक वस्तु में अनंत धर्म है, अनंत गुण है। सॉरी, ठीक है, यह अनेकांतवाद भी किसका है, जैन का है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, जैन का है ना, ठीक, बौद्ध का नहीं है। चलिए, तो इस प्रकार से इसका स्टार्ट करेंगे, ठीक है। आप ये बताएंगे कि विश्व में अनेक वस्तुएं हैं और प्रत्येक वस्तु में अनंत धर्म है, अनंत गुण है, और व्यक्ति जो होता है सर्वज्ञ या सर्वज्ञानी नहीं है। व्यक्ति जो है किसी भी एक वस्तु के केवल मतलब कुछ ही गुणों को जान सकता है, सभी गुणों को नहीं जान सकता। अर्थात ठीक, ध्यान रखिएगा, अनेकांतवाद सिद्धांत ये बता रहा है विश्व में बहुत सारे वस्तुएं हैं और प्रत्येक वस्तु में बहुत सारे गुण हैं और बहुत सारे गुणों में से व्यक्ति जो है कुछ गुणों का ही ज्ञान रख सकता है, अर्थात मानव का ज्ञान जो है, ठीक है, सीमित है, ठीक है, ध्यान रखिएगा ये, अर्थात ये सत्कार्यवाद को लेके आगे जा रहा है, ठीक, ध्यान रखिएगा, अनेकांतवाद सिद्धांत की परिणति आगे जा, सॉरी सत्कार्यवाद कहता हूँ, सत्कार्यवाद नहीं, कौन सा, स्यादवाद, ठीक, स्यादवाद में इसकी परिणति होती दिखाई देती है। चलिए अब समझ में आगे बढ़ते हैं। जैसे कि देखिएगा एक चीज ये हुआ, जैसे कि मैं अभी आपको बताते बताते अनेकांत को बताते बताते बौद्ध में ले गया था, ठीक, ये गलती वहां भी होगा आपसे, ठीक है, अनेकांतवाद का सिद्धांत, बौद्ध का सिद्धांत ऐसा आप लिख डालोगे और वहां पर आप गियर बदल नहीं सकते, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो आप मतलब बनाते समय इस टाइप की चीज़ों को अगर हल्का हल्का लिख लिए हो वहां पर, हालांकि वहां लिखना अलाउ नहीं है, ये होता है, इसी को सिली मिस्टेक्स कहते हैं। तो ध्यान रखिएगा, ठीक, कि कौन सिद्धांत क्या है, थोड़ा सा उसको निर्धारित करने में थोड़ा सावधानी बरतें, थोड़ा सा जैन बौद्ध इस प्रकार के कंपेरेटिवली कहना चाहिए एकदम मिला हुआ सिद्धांत है। चलिए अब ये दो नंबर के प्रश्न को इस प्रकार से लिखा जाता है, तो ध्यान रखिएगा, मैं आपको बता रहा हूं एग्जाम्पल मस्ट है, एग्जाम्पल मस्ट है। यम कितने प्रकार के होते हैं लिखा है, ठीक, तो डायरेक्ट आप यम में कैसे घुसेंगे, तो यम आप बताइए कि यम जो है ये योग दर्शन का जो अष्टांगी अष्टांग योग होता है उसमें पहला तत्व यम है, आठ तत्वों में से पहला तत्व यम है। यम का अर्थ होता है, ठीक है, अपनी इंद्रियों पे क्या रखना, संयम रखना, और इस संयम रखने के लिए उसने पांच साधन बताए, ठीक है, पांच प्रकार के होते हैं, ठीक है, और वो पांच प्रकार कौन है जो जैन दर्शन में बताया गया है, सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य, बस हो गया यम, ठीक है। अगर केवल कितने प्रकार के होते हैं, पांच प्रकार के होते हैं, अगर वो लिख दोगे तो केवल एक लाइन में होगा, आपको उससे पहले का भी लिखना होगा कि यम का जो सिद्धांत है ये क्या है, ठीक, तो आपको वहां से चालू करना होगा योग दर्शन पे। योग दर्शन में उल्लेखित अष्टांग योग के अंतर्गत यम जो है उसका पहला चरण है। यम का अर्थ होता है इंद्रियों पे संयम स्थापित करना, और यह संयम पांच प्रकार से स्थापित किया है, पांच साधनों के माध्यम से स्थापित किया जा सकता है, जो कि जैन दर्शन में उल्लेखित है, ऐसा भी लिख दीजिए, ठीक, तुलनात्मक हो जाएगा। सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य, सेम एज इट इज यहाँ पर उसको यम के अंतर्गत माना गया है। साधन चतुष्टय क्या, बिल्कुल फैक्चुअल प्रश्न है, ठीक है। साधन चतुष्टय की चर्चा कहाँ की गई है, वेदांत दर्शन में की गई है, शंकराचार्य द्वारा। कहाँ की गई है, वेदांत दर्शन में शंकराचार्य ने इसकी चर्चा की है। क्या है साधन चतुष्टय? तो साधन चतुष्टय में ध्यान रखिएगा, ठीक, जब हम व्यक्ति मोक्ष की ओर बढ़ते हैं, ज्ञान प्राप्त करके मोक्ष की ओर, ठीक, प्रयासरत होते हैं, तो उसमें चार स्टेप बताए गए हैं। उसी चार स्टेप को यहाँ पर साधन चतुष्टय कहा गया है। और वो स्टेप कुछ इस प्रकार से होगा, आप ये लिखिएगा यहाँ पर, ठीक है, साधन चतुष्टय जो है वेदांत दर्शन का एक प्रमुख सिद्धांत है, जिसमें व्यक्ति, जो व्यक्ति मोक्ष के लिए, ठीक, प्रयासरत होता है, उसके लिए चार विभिन्न प्रकार के चरण बताए गए और उसी चार चरण को क्या कहा गया है, साधन चतुष्टय कहा गया है। और वो साधन चतुष्टय है पहला, ठीक, ध्यान रखिएगा, ठीक, विवेक, विवेक, ठीक, जिसको अगर मैं डिस्क्रिप्टिव बोलूं तो ठीक, ज्ञान और अज्ञान का विवेक होना चाहिए, वस्तु विवेक होना चाहिए। दूसरा लिया गया है यहाँ पर वैराग्य, वह व्यक्ति में क्या होना चाहिए, वैराग्य होना चाहिए। तीसरा में आता है समदमादि साधन संपन्न, ठीक है, तो यहाँ पर मैं इस तरफ लिख देता हूं समदमादि, समदमादि। और चौथा में आता है मुमुक्षुत्व, मुमुक्षुत्व। तो ये चार हैं साधन चतुष्टय, ध्यान रखिएगा, ठीक। तो आपको यहाँ बताना है कि ये वेदांत दर्शन का है, ठीक है, ये कौन है, कौन इसको चाहिए, किसको चाहिए, मुमुक्षुत्व मतलब मोक्ष के लिए जो बहुत अच्छे तरीके से इच्छुक है, ठीक है। पहले तो उसको विवेक होना चाहिए कि नित्य क्या है, अनित्य क्या है। इसी को कहा गया है नित्य अनित्य वस्तु विवेक, यानी नित्य वस्तु और अनित्य वस्तु में विवेक होना चाहिए, वैराग्य होना चाहिए उस व्यक्ति में। समदमादि साधन संपन्न, इसके अंतर्गत कुछ स्टेप्स दिए गए हैं, उसको फॉलो करने हैं और तब जाके आदमी मुमुक्षुत्व होता है, अर्थात मोक्ष के लिए इच्छुक होता है, मोक्ष प्राप्ति के लिए। तो ये है मोक्ष प्राप्ति के लिए जो स्टेप बताए गए हैं, ठीक है। तो ये जो साधन चतुष्टय से युक्त, युक्त व्यक्ति है वही मोक्ष प्राप्त करता है और ये चीजें आपको प्राप्त होनी है। इसको पॉइंट्स में भी लिख सकते हैं, एक्सप्लेन भी कर सकते हैं। बौद्ध दर्शन का कारणता सिद्धांत लिख दिया है, बौद्ध दर्शन भी, कारणता सिद्धांत भी। तो कारणता सिद्धांत विश्व का एक प्रमुख सिद्धांत है जिसकी मान्यता यह है कि प्रत्येक कार्य की उत्पत्ति कारण, कारण से होती है। आप यहाँ ऐसा करके कॉमन डिस्क्रिप्शन लिख लीजिए यहाँ पर, ठीक है। अब बताइए कि बौद्ध दर्शन में क्या माना गया है, मैंने पहला लाइन तो बता दिया कॉमन, ठीक है। अब बताइए कि बौद्ध दर्शन में दुख को प्रमुख कार्य माना गया है, ठीक है। दुख जो है प्रमुख का है और इस दुख का कारण क्या है, अज्ञान, ठीक है। यही क्या है, कार्य कारणता सिद्धांत, यानी अज्ञान कारण है, दुख कार्य है। अब इसी को एक्सप्लेन करना है आपको किसमें, ठीक है, इस सिद्धांत में, ठीक है, बौद्ध दर्शन के कारणता सिद्धांत में, कार्य कारण में, ठीक। कारण है अज्ञान, इसी कारण से दुख की उत्पत्ति है। और जैसे दुख का बात आया तो महात्मा बुद्ध से अच्छा दुख की व्याख्या किसी ने नहीं किया, आप भी दुखी हो गए होंगे सुनते सुनते, ठीक है। चलिए आइए देखिए प्रत्याहार कितने किसे कहते हैं, प्रत्याहार किसे कहते हैं, चलिए इसको हम देख लेते हैं, ठीक है। किसे कहते हैं प्रत्याहार? प्रत्याहार होता है अपने मन को, ध्यान रखिएगा, अपने मन को विषय से हटाना, विषय से हटाना, हटाना, ठीक है, जो विषय है इस विषय से अपने मन को हटाना, यानी बाहरी विषय से अपने मन को हटाना। अब लिखेंगे कैसे, ठीक है, कैसे लिखेंगे आप इसको? आप इसको इस प्रकार लिखेंगे, योग के अष्टांग योग में से प्रत्याहार एक प्रमुख चरण है, ठीक है, जिसके अंतर्गत, ठीक है, जिसके अंतर्गत मन को अपने विषय से हटाने का प्रयत्न किया जाता है, प्रयास किया जाता है, जिससे व्यक्ति क्या हो, बाहरी दुनिया से अपने आप को पृथक कर ले। यह जो है योग दर्शन का एक प्रमुख चरण है। और योग दर्शन में ध्यान रखिएगा, ठीक है, ये भी मोक्ष की ओर है, ये भी ज्ञान की ओर है, और ये जो है ज्ञान प्राप्ति का एक आवश्यक चरण है। ऐसा करते हुए आप इस चीज को लिख सकते हो। और लेकिन इसका बेसिक पॉइंट वही रहेगा, ठीक है, कौन सा, योग दर्शन वाला। योग दर्शन वाले कंसेप्ट को उठाइएगा, ठीक है, ऊपर से थोड़ा पतंजलि का चर्चा कर दीजिएगा। पतंजलि द्वारा प्रतिपादित अष्टांग योग के सिद्धांत में से उसका एक प्रमुख चरण है प्रत्याहार। प्रत्याहार का अर्थ होता है मन को अपने विषय से हटाना, ताकि व्यक्ति जो है मोक्ष अर्थात ज्ञान की ओर अग्रसर हो सके। और इसका आगे का चरण क्या है, प्रत्याहार के बाद धारण। आप लिख दीजिए कि व्यक्ति जो है धारण के योग्य हो जाएगा, जिसके वजह से वो आगे समाधि को प्राप्त करेगा। यानी आगे के दो चरण का भी व्याख्या कर दीजिए, प्रत्याहार के बाद धारण, फिर ध्यान, फिर समाधि होता है, ठीक। तो आगे के भी जो स्टेप है उसको भी यहाँ पर लिख दीजिए, आंसर कंप्लीट। चलिए अब ध्यान रखिएगा, अब अप्रोच आपको समझना है साठ नंबर वाले का। मैं केवल अब एक एक क्वेश्चन को यहाँ से उठा के चलता हूँ, ठीक है, ज्यादा बताने के यहाँ पर जैसे कि क्या बताया जाए, ये सब बहुत कॉमन है। यहाँ पर लाइबनिज के चिदुणुओं की चर्चा कर लेते हैं। लाइबनिज ने चिदुणुओं की कितने श्रेणियों में वर्गीकृत किया है, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन तो यहाँ भी लिख दिया है और लिखिए बोला है, नहीं लिखा होता तो हम नहीं लिखते क्या, ये बताइए, ठीक है। यहाँ पर लिखा गया है लिखिए, तो लिखिए नहीं लिखा होता तो हम नहीं लिखते क्या, लिखते ना। चलिए, लाइबनिज ने चिदुणुओं चिदुणुओं को कितने श्रेणियों में वर्गीकृत किया है, मतलब Leibniz monads have been classified into how many categories. तो इसके लिए आपको ये बताना पड़ेगा, चूंकि ये देखिएगा, ठीक, चार अंक का है तो यहाँ पर ज्यादा स्कोप ये बनता है कि आप सीधा सा पहला लाइन में ही आप बता दीजिए कि लाइबनिज है क्या, सॉरी मोनेड्स है क्या, ठीक। तो मोनेड्स को पहले एक लाइन में आप बता दीजिए, यानी कि जो पहला लाइन है, ठीक, जो फर्स्ट है, ठीक, फर्स्ट लाइन, फर्स्ट लाइन में आप क्या कीजिए, डिफाइन कर दीजिए छोटे तरीके से, ठीक है। अब जब इसकी चर्चा करेंगे तो आपको यह बताएंगे कितने श्रेणी है। हाँ सर, तो इसके चार श्रेणी है। आप नीचे हेडिंग दीजिए, ठीक, मोनेड्स को लाइबनिट्स ने चार प्रमुख श्रेणियों में बांटा है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, सॉरी पांच प्रमुख श्रेणियों में बांटा है, चार नहीं पांच प्रमुख श्रेणियों में बांटा है। और वो कौन कौन सा है, ठीक है, स्पेस हमारे पास है, चलिए मैं इसको यहाँ ले आता हूँ, चलिए भाई स्पेस नहीं, यहीं पर लिख लेता हूँ, इस प्रकार से लिख लेता हूँ। पहला आप लिखिएगा हायर, हायर, ठीक है, अर्थात यह जो है सबसे उच्च श्रेणी का मोनेड है और यह मोनेड है गॉड। दूसरा प्रमुख श्रेणी है हमारा सेल्फ कॉन्शियसनेस, ध्यान रखिएगा सेल्फ कॉन्शियसनेस मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं, सेल्फ कॉन्शियसनेस आता है ह्यूमन में, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा ह्यूमन में जो आपका कैटेगरी पाया जाता है, ठीक, वो स्वचेतन वाला, ठीक, मोनेड है। तीसरा कैटेगरी में बता रहा हूं, ध्यान रखिएगा, ये दूसरा हो गया। तीसरा कैटेगरी आपका आएगा, ठीक है, कॉन्शियसनेस का, किसका, कॉन्शियसनेस का, ठीक, कॉन्शियसनेस का, N E consciousness, N E O U S. Then after sub consciousness, sub consciousness, ठीक है, और सबसे अंतिम में आएगा हमारा अनकॉन्शियसनेस, अनकॉन्शियसनेस, ठीक है। अब समझिएगा इस चीज को, ठीक है, ये जो हायर है, ठीक, यानी उच्च कोटि का जो मोनेड है उसको गॉड कहा गया, जो सेल्फ कॉन्शियसनेस है उसको ह्यूमन कहा गया, जो कॉन्शियसनेस है, कॉन्शियसनेस है ये पाया जाता है हमारा, ठीक है, किसमें पाया जाता है, ये पाया जाता है एनिमल में पाया जाता है। और ये जो सब कॉन्शियसनेस है ये वेजिटेशन में पाया जाता है, वेजिटेबल नहीं, वेजिटेशन, वनस्पतियों में पाया जाता है। और ये जो अनकॉन्शियसनेस है ये आपके भौतिक वस्तुओं में पाया जाता है, मटेरियल चीजों में, ठीक, ध्यान रखिए, मटेरियलिस्टिक चीज, मटेरियलिस्टिक जो वस्तु है। तो इस प्रकार से, ठीक है, किसने, लाइबनिट्ज ने श्रेणियों को यानी मोनेड्स को पांच श्रेणी में बांटा है, higher, self consciousness, consciousness, sub consciousness and unconsciousness. तो मेरा तात्पर्य यह है कि इस प्रकार से अगर चार नंबर का है तो आपको बहुत ज़्यादा, ठीक है, डिफिनेशन को नहीं लेना है, एक लाइन में डिफिनेशन लिख लीजिए। देन आपका जो क्वेश्चन का डिमांड है, ठीक, हाँ इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन का डिमांड, ठीक, सबसे बेसिक चीज़ है, ठीक, demand of question, demand of question, यही आपका कोर वर्ड होना चाहिए। जैसे मैंने यहाँ पर इसको लिखा, इसके अलावा कोई राम कथा नहीं बता रहा हूं। तो कितनी श्रेणी, हाँ भैया यही चीज है, कितनी श्रेणी, अशुभ के प्रकार बताना है, अशुभ में नहीं घुस जाना है। अशुभ क्या है बता दीजिए एक लाइन में, बहुत अच्छा है, ठीक। अशुभ क्या है, अशुभ की समस्या क्या है बताने में आपको चार पांच लाइन लगेगा। अशुभ क्या है बस बता दीजिए, ठीक है। अशुभ के कितने प्रकार है ये बता दीजिए, दुख को ही अशुभ माना गया है ना, ठीक है, ध्यान रखिएगा। दर्शन और धर्म के मध्य संबंध में स्पष्ट कीजिए। तो ऐसा नहीं है कि आप ना दर्शन का परिभाषा लेने चले गए और धर्म की परिभाषा लेने चले गए। आपको जो आपको पता है उस परिभाषा से कि धर्म की परिभाषा में क्या है और आपके दर्शन के परिभाषा में क्या है, उससे जो निकल के आ रहा है उसको आपको लिखना है। हाँ, आप परिभाषा के स्तर पे एक अंतर दे सकते हैं कि धर्म की परिभाषा हम इस प्रकार से करते हैं, दर्शन की परिभाषा इस प्रकार से करते हैं, आप बता सकते हैं और आगे जाके दोनों को कोरिलेट कर सकते हो आप, ठीक है। चलिए, ईश्वर की श्रद्धा, ईश्वर की श्रद्धा, सॉरी, ईश्वर सत्ता सिद्धि हेतु समता मूलक तर्क की, सत्ता मूलक तर्क की व्याख्या कीजिए, यानी ऑन्टोलॉजिकल आर्ग्यूमेंट। तो यहाँ पर बस ये ध्यान रखिएगा, जब आप इसको पढ़ेंगे तो ईश्वर जो है एक परम तत्व है, उससे आगे कोई तत्व की हम कल्पना नहीं कर सकते, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, सत्ता मूलक तत्व है कि जैसे व्यक्ति है, व्यक्ति के सत्ता का बोध तो व्यक्ति को होता ही है, ठीक है, व्यक्ति को पता है कि उसकी कार्य क्षमता क्या है, ठीक है, सारी चीजें क्या है, लेकिन ये जो सारी सृष्टि का जो नियामक और जो ये सारी चीजों को कंट्रोल कर रहा है, उसको कौन कंट्रोल कर रहा है? व्यक्ति कर रहा है क्या? नहीं, व्यक्ति नहीं कर रहा है, तो कौन कर रहा है? ठीक है, अब वही कौन की ओर ले आते ले आते हमको, ठीक है, हमको निश्चित रूप से एक ईश्वर की आवश्यकता पड़ती है। तो वही है सत्ता मूलक तर्क। अगर आप इस चीज को नहीं मानेंगे कि किसी सत्ता है, बाहरी सत्ता है, ठीक है, हमसे अलग कोई सत्ता है, तो ये जो सिस्टम जो चल रहा है, ठीक है, इसको डिफाइन कैसे करोगे? तो ध्यान रखिएगा, ठीक है, यहाँ पर मैं आपको यह बताने चाह रहा हूं कि इसका बेसिक कोर कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो पहले तो यह बताइएगा कि संत एंसेलम द्वारा प्रतिपादित सत्ता मूलक तर्क जो है, ठीक है, अच्छा ऐसे लिख सकते हैं कि इस सत्ता मूलक तर्क का प्रतिपादन संत एंसेलम द्वारा किया गया है, जिसके अंतर्गत इस इस प्रकार की मान्यता है। सिंपल सा। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है, डिमांड को देखते हैं, आगे क्वेश्चन किस प्रकार का डिमांड करता है, ठीक है, सौ शब्द में लिखना है, आठ नंबर का है क्वेश्चन, सिंपल सा। बौद्ध दर्शन का अष्टांग मार्ग सबको पता है अष्टांग मार्ग क्या है, ठीक है, जो आठ मार्ग आप दिए गए हैं बौद्ध दर्शन में सबको पता है। इसके अलावा आपको क्या लिखना है, इसके ऊपर आपको बस ये लिखना है कि यह सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित है, किसके द्वारा प्रतिपादित है, ठीक है। इसके बाद आपको ये लिखना है, ध्यान रखिएगा, यहाँ पर जो आठ आप देख रहे हैं, इस आठ मार्ग में जैसे आपने आठ को लिख लिया है यहाँ पर, आप इसको थोड़ा सा दो दो लाइन में, एक एक लाइन में इसको डिस्क्राइब कीजिए, ठीक है। अब जब अष्टांगिक मार्ग का महत्व क्या है, एक दो लाइन में आप इसको लिख लीजिए। ध्यान रखिएगा, ठीक, दूसरे से आंसर को आपको अलग बनाना है तो थोड़ा सा जो डिमांड है, जैसे अष्टांगिक मार्ग, हमने डिमांड की बात किया ना, संक्षेप में समझा दीजिए, ठीक, समझाएंगे, लेकिन ये जो महत्व लिखेंगे वो भी तो इसी का रहेगा, ठीक है, दूसरे का चीज थोड़ी रहेगा। तो आठ जो मार्ग है, उस आठ अष्टांगिक मार्ग को समझाने के बाद दो लाइन की बात कर रहा हूं, दो लाइन में आप इसके महत्व को लिख दीजिए कि ये अष्टांगिक मार्ग का उद्देश्य ये ये है, इसका अर्थ ये ये है और इसमें इस प्रकार का इंपॉर्टेंस पाया जाता है, बस, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं सांख्य दर्शन में किस प्रकार से पुरुष की सत्ता को सिद्ध किया गया है। विवेचन करें तो फिर वही चर्चा, पुरुष को आप डायरेक्ट नहीं पकड़ सकते, तो पुरुष को कहां से पकड़ोगे, तो वही जो फ्लो चार्ट मैंने बताया था, ठीक, वहां से पकड़ना है। चलिए इसी को चर्चा करते हैं। पुरुष तो मैंने बताया था सांख्य, सांख्य, सांख्य कैसा है? तो द्वैतवादी है। कैसा है? द्वैतवादी है। क्यों भाई द्वैतवादी है? क्योंकि ये प्रकृति की भी बात करता है और पुरुष की भी बात करता है। चलिए दो चीजों की चर्चा कर लिया। अब ध्यान रखिएगा, ठीक है, पुरुष की सत्ता सिद्ध करना है तो यहां पर अंडरलाइन कीजिए, पुरुष की सत्ता सिद्ध करता है तो किस प्रकार करता है, अब मैं बता रहा हूं। अब जैसे कि अगला अगला पॉइंट हमने क्या लिखा था, प्रकृति जो होती है वो जड़ होती है, ठीक है, और पुरुष क्या होता है, चेतन होता है। ये जो जड़ प्रकृति है, इसी जड़ प्रकृति से हमारा विश्व का निर्माण होता है और विश्व के सभी वस्तुओं का निर्माण होता है। लेकिन ये सारा चीज अभी नहीं बना है, ये सुसुप्त अवस्था में प्रकृति में निवास कर रहा है, अभी भी सृष्टि का विकास नहीं हुआ है, अभी क्रिएशन नहीं हुआ है, क्रिएचर नहीं हुआ है, अभी विकास प्रारंभ ही नहीं हुआ है। क्यों? क्योंकि प्रकृति जो है जड़ अवस्था में, ठीक है, पड़ी हुई है। कहने का मतलब यूरेनियम पड़ा हुआ है, ठीक है, और यूरेनियम बेचारा शांति से बैठा हुआ है, उसमें किसी भी प्रकार का इमिशन नहीं हो रहा है, किसी भी प्रकार का कार्य नहीं हो रहा है। लेकिन जैसे एक न्यूट्रॉन आके उसमें बम्बार्डिंग करता है, जिसके कारण यूरेनियम स्प्लिट हो जाता है, ठीक है, और आगे जाके बोरॉन और क्रिप्टॉन, अर्थात बोरॉन क्रिप्टॉन की बात छोड़िए, ठीक है, और आगे जाके वो जो यूरेनियम है आगे जाके दो प्रमुख तत्वों में बढ़ता है, और इस प्रकार आगे जाके क्रमशः, ठीक, नाभिकीय श्रृंखला चालू हो जाती है, यानी एक्टिव हो जाता है। वो यूरेनियम न्यूट्रॉन के बम्बार्डिंग से, बाहरी तत्व के बम्बार्डिंग से क्या होता है, एक्टिव हो जाता है। उसी प्रकार ये मान के चलिए ये हमारा यूरेनियम है और ये जो पुरुष है ये न्यूट्रॉन है। जैसे ही पुरुष का संपर्क प्रकृति से होता है तो बम्बार्डिंग हो जाता है, अर्थात प्रकृति जो है सक्रिय होके, ठीक है, सक्रिय होके, सक्रिय का मतलब प्रकृति जो है अपने अंदर से चीजों का विकास करना प्रारंभ करता है, जिससे के वजह से, ठीक है, क्या बनता है, विश्व का निर्माण होता है। तो पहला सत, मतलब इससे पुरुष की सिद्धि इसलिए हो रही है कि बिना पुरुष के प्रकृति जो है, ठीक है, विश्व का निर्माण कर ही नहीं सकता। यानी कि हमको बताना ही पड़ेगा यहाँ पर सांख्य दर्शन, ठीक है। देखिए प्रश्न फिर पूछे, सत्ता सिद्ध करता है, कैसे सत्ता सिद्ध करता है? बिना ऐसा कोई बाहरी तत्व होना चाहिए प्रकृति के अलावा जो इसको क्या करे, ठीक है, सक्रिय करे, और वो तत्व पुरुष है, अतः अतः पुरुष की सत्ता सिद्ध है। पहला तर्क। दूसरा तर्क बता रहा हूं, ये जो जड़ प्रकृति, ये जो विश्व का निर्माण कर रही है, इस विश्व में ध्यान रखिए, जड़ प्रकृति तो विश्व को भोगेगा नहीं, ध्यान रखिएगा, ये जो जड़ प्रकृति है इसका नेचर ही जड़ है, और विश्व में बहुत सारी चीजें हैं, ठीक, बहुत सारी वस्तुएं हैं, तो उसका भोग कौन करेगा? तो उसका भोग करेगा यही पुरुष, क्योंकि इसमें चेतना है, ठीक, तो ये भोग करने वाला पुरुष की पुरुष ही होता है, अर्थात भोगकर्ता के रूप में, ठीक, ध्यान रखिएगा, भोगकर्ता के रूप में पुरुष की सत्ता सिद्ध है। इस प्रकार से आपको बताना है, ठीक है, भोगकर्ता के रूप में जड़ प्रकृति, क्योंकि प्रकृति पुरुष के अलावा कोई भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया इस प्रकार से दो कंसेप्ट के माध्यम से किताबें बहुत सारी दी गई, यहाँ पर हम सारी चीजों को डिस्क्राइब नहीं कर सकते हैं। चलिए, ये हो गया हमारा। अब यहाँ पर ध्यान रखिएगा, विवेचना करिए, आपने कर दिया, ठीक है, और इस प्रकार का आपने एक छोटा सा डायग्राम बना दिया, क्योंकि आठ नंबर का है, अब सामने वाला एग्जामिनर जब इसको देखेगा कि आपने जो लिखा है उसी फ्लो में आपका, मतलब आपने जो चार्ट बनाया है उसी फ्लो में आपने लिखा है, और सारा चीज यहाँ देख के उसको क्लियर हो जाएगा, हाँ भाई ये पुरुष इसलिए है क्योंकि ये भोग करता है, इस पुरुष के बिना इस प्रकृति में किसी प्रकार का विकास हो नहीं रहा है, अर्थात इस सामने वाले व्यक्ति ने इन दो तर्कों के माध्यम से ईश्वर की श्रद्धा या पुरुष की सत्ता को सिद्ध किया। बस ठीक, बस क्लियर, इतना ही चाहिए। आइए बढ़िए, 175 शब्द 15 अंक। तो यहाँ पर भी कुछ आपको बड़ा कुछ करना नहीं है, ठीक उसी प्रकार के प्रोसेस को फॉलो करना है। अब मैं इसमें से पकड़ता हूँ आचार्य शंकर के अनुसार मोक्ष के, मोक्ष के संप्रत्यय की व्याख्या कीजिए। देखिए मोक्ष के संप्रत्यय की व्याख्या अभी हम लोग किए हैं, ठीक है, मोक्ष के संप्रदाय की व्याख्या अभी हम लोग किए थे, किस तरीके से किए थे, ठीक। व्यक्ति जो है अरे बंधन में क्यों पड़ता है, इसको आपको बताना पड़ेगा। मोक्ष की व्याख्या करना है, ठीक है, लेकिन आपको जैसे मोक्ष लिखा था आपको बंधन का, ठीक है, बारे में बताना ही पड़ेगा, क्योंकि जैसे आप बंधन को आप नहीं बताओगे तो मोक्ष को आप नहीं बता पाओगे। डायरेक्टली मोक्ष कैसे हो जाएगा, आपको ये बताना पड़ेगा कि ये जो आत्मा है किस प्रकार से बंधन में पड़ता है, किस प्रकार से अज्ञान में पड़ता है। तो इसका माध्यम से मैं केवल एक फ्लो चार्ट बना रहा हूँ, उस फ्लो चार्ट को दिमाग में रखिएगा, ठीक है, और उसी के हिसाब से मोक्ष की व्याख्या, मैं मोक्ष की व्याख्या नहीं करने वाला हूँ, मैं ये बताने वाला हूँ कि इसको मोक्ष चाहिए क्यों, क्यों बंधन में पड़ा, ठीक है। व्याख्या आपको पता है, व्याख्या आपको पता है, आपको ये मैं बताने वाला हूं कि ये बंधन जो है पड़ा क्यों, ठीक। जब आपको ये पता चल जाएगा कि बंधन में पड़ा क्यों, फंसा क्यों इस जाल में, तो आपको मोक्ष का डिस्क्रिप्शन सारा पता है, मोक्ष का सिद्धांत आपने पढ़ा है। तो पहले कंसेप्ट में आप इसको यहाँ पर आप इस प्रकार से डायग्राम बना सकते हैं, आप इस प्रकार से विश्व बनाइए। जब आप आंसर बनाएंगे तो इस प्रकार से एक विश्व का निर्माण करेंगे। ये लिखिए जगत, क्योंकि जगत विचार रखा गया है, ठीक है। अब यहाँ पर लिखिए जीव, इसी जगत में क्या रहते हैं, जीव रहते हैं, तो आप जीव भी लिख लीजिए, जीव। अब आ जाइए यहाँ पर ब्रह्म, ऐसा करके ब्रह्म लिखिए, क्योंकि ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या। अब ब्रह्म जब है माया युक्त होता है, ठीक है, माया से जब प्लस हो जाता है तो किसका निर्माण करता है, ईश्वर का निर्माण करता है। आया समझ में? और बंधन में कौन पढ़ने वाला है, बंधन में कौन पढ़ने वाला है, ठीक, किसी को पढ़ाई नहीं दे रहा है कि माया, माया, माया बोल रहा हूं ना, ठीक, उस चीज को ध्यान रखिएगा। ये जो जीव है ये बंधन में पड़ता है, ठीक है, किसमें पड़ता है, बंधन में, क्योंकि यह जो है अपने आप को कर्ता समझ लेता है, ठीक है, क्या समझ लेता है, कर्ता। वास्तव में देखिएगा इसका, जैसे आप शंकराचार्य को पढ़ेंगे तो आप वो सिद्धांत को डालेंगे ही, ब्रह्म सगत ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या जीवो ब्रह्मैव नापरा, अर्थात ब्रह्म ही एकमात्र सत्य है, ठीक है। ब्रह्म अलग, ध्यान ध्यान रखिएगा, ब्रह्म और जीव की सत्ता एक दूसरे से भिन्न नहीं है, यानी ये ब्रह्म और जीव दोनों एक ही है, ठीक है। बस ध्यान रखिएगा, माया के कारण, इस माया ने यहाँ पर ऐसा करके एक पर्दा बना दिया है, जिसके कारण ये जीव है इस ब्रह्म को नहीं देख पा रहा है, इसलिए बंधन में पड़ा। यही अज्ञान है। यानी इस जीव ने क्यों अज्ञान में पड़ा, क्योंकि इस जीव ने जो कर्म कर रहा है उसको अपना कर्म समझ लिया, ठीक है, इस जगत में आया और इस जगत को ही अपना समझ लिया, ठीक, यहाँ के सुख दुख को अपना समझ लिया, अपना समझ लिया मतलब अपने वो आत्मा पे ले लिया, अपने ऊपर ले लिया। अब आत्मा पे आ गया तो कर्म आपने पढ़ा है, प्रारब्ध कर्म होता है, संचयमान कर्म होता है, संचित कर्म होता है, और मृत्यु के बाद जो है बचा हुआ कर्म है उसी को भोगना भी पड़ता है, फिर इस जन्म में आना पड़ता है, तो बंधन हो गया। ठीक है, मोक्ष के लिए क्या चाहिए? इसको ज्ञान चाहिए। और ज्ञान क्या है? तो ज्ञान डायरेक्ट ज्ञान नहीं मिलने वाला ब्रह्म का। आप ईश्वर की उपासना करोगे ये जीव, ठीक, जैसे ईश्वर की उपासना करोगे तो आपका जब लेवल इस प्रकार से बढ़ जाएगा तो जब व्यक्ति, ध्यान रखिएगा, ब्रह्म जान जाएगा कि ये सामने वाला व्यक्ति है, ये साधन चतुष्टय को भी आपको डालना है कि साधन चतुष्टय में इसने पहले विवेक किया है, फिर वैराग क्या है, सब पहले, फिर तीसरा नंबर में समदमादि साधन संपद क्या है, और चौथे नंबर में आपका क्या, मुमुक्षुत्व। मुमुक्षुत्व का मतलब होता है मोक्ष प्राप्त करने की इच्छा। जब व्यक्ति में उसकी उत्कंठा, ठीक है, कुलबुलाहट कहना चाहिए, मतलब मेरे को चाहिए वाला अंदाज, ठीक है, ये चाहिए मुझको प्राप्त करना, बाकी सब चीजें कट गई, आंख बंद करके सोच लीजिए, तब जो है ब्रह्म जो है इस माया से बोलता है भाई ये पर्दा हटाओ, वो सामने वाला अब मेरे को समझ गया है। तब माया से बोलने के बाद माया ये पर्दा को हटाती है, तब ये जीव क्या बोलता है, अहम ब्रह्मास्मि, यानी मैं ही ब्रह्म हूँ, उसका ज्ञान हो जाता है। ठीक है, और इसके लिए वेद की दीक्षा प्राप्त करना पड़ता है। ठीक है, सब मतलब आपको एक अच्छे से गुरु की आवश्यकता पड़ती है। ठीक है, इसका एक फ्लो है, तो मैं बस ये बता रहा हूँ तो बंधन में कैसा पड़ता है। अब इस जीव को ध्यान रखिएगा, वेदांत का ज्ञान चाहिए, इस चीज को भी आपको लिखना है, वेदांत का ज्ञान चाहिए, और वेदांत के ज्ञान के लिए आपको चाहिए गुरु, और गुरु से ही फिर वो साधन चतुष्टय भी आएगा। ठीक, ध्यान रखिएगा, यहाँ पर आप साधन चतुष्टय का भी चर्चा करेंगे, साधन साधन चतुष्टय की चर्चा करेंगे, और इसमें जो लास्ट स्टेप मुमुक्षुत्व, ठीक है, और मुमुक्षुत्व के बाद अहम ब्रह्मास्मि वाला स्टेटमेंट आप लिखेंगे, अर्थात उसी अवस्था में उस व्यक्ति को क्या होता है, ज्ञान प्राप्त होता है, ब्रह्म ज्ञानी। वास्तव में जीव और ब्रह्म जो है एक ही है। ठीक है, जीव जो है केवल अपने आप को अपने आप को अलग समझ लिया, इसलिए बंधन में पड़ जाता है। अगर ये डायग्राम बना दोगे तो सामने वाला भी समझ जाएगा, हाँ यार मोक्ष क्या है। ठीक है, और मोक्ष की आवश्यकता किसको है, जीव को है, क्योंकि वास्तव में ये जो जीव है और ब्रह्म है ये एक ही है, ठीक, अलग नहीं है, उसी का चेतन स्वरूप जो है जीवों में आया है। ठीक, तात्विक रूप से परमार्थिक रूप से जीव और मोक्ष एक ही है। तो इस प्रकार जो है, ठीक है, आपको इस प्रकार से फ्लो चार्ट का निर्माण करना है, चाहे वो कोई भी सब्जेक्ट हो, ठीक, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में, ठीक है, फ्लो होना चाहिए आपके आंसर में। कभी एक बार इस रोड में चले गए, कभी उस रोड में चले गए, ठीक, तब फिर घूम फिर के आ रहे हैं मेन रोड में, नहीं, आप पहले बना लीजिए। अब जब एक्सप्लेन करते जाएंगे, ठीक है, तो आपने मेन टारगेट को ज्यादा फोकस करना है, लेकिन सराउंडिंग्स को भी बताना है यहाँ पर। तो सराउंडिंग्स को, क्योंकि पंद्रह नंबर का है, आपके पास एक सौ पचहत्तर क्या है, शब्द सीमा है, तो थोड़ा सा स्पेस बन जाता है। उससे क्या होगा, जो जांच करता है वो जान जाएगा, हाँ भाई इसने सराउंडिंग्स को भी क्लियर कर दिया, मोक्ष को भी क्लियर कर दिया, ठीक। और इसी प्रकार की चीज़ों को आपको बाकी क्वेश्चन में भी अप्लाई करना है। तो दोस्तों, ठीक, कुल मिला के क्या रहा तत्व, ठीक, ध्यान रखिएगा क्या रहा। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं सार तत्व, ठीक, सार सार तत्व, जैसे जीवन का सार तत्व होता है तो पीएससी मुख्य परीक्षा का भी सार तत्व है। जो आप नोट्स बनाते हो, ठीक, जितने भी आपने नोट्स बनाए, इस नोट्स का भी एक शॉर्ट नोट्स बनाओ, शॉर्ट नोट्स बनाओ, ठीक है। ये शॉर्ट नोट्स जो है, ठीक है, शॉर्ट नोट्स के रूप में नहीं रहेगा, ठीक, ये फ्लो चार्ट के रूप में रहेगा। किसके रूप में रहेगा? फ्लो चार्ट रहेगा, ठीक, या सिनॉप्सिस रहेगा आपका नोट्स का, ध्यान रखिएगा, साइनोप्सिस आपका जो नोट्स है, ठीक है, जिसपे आपने पूरे तरीके से डिस्क्रिप्टिव तरीके से आपने बनाया, उसी का हेडिंग हेडिंग रहेगा बस। जैसे कि ठीक है, अनेकांतवाद क्या है, तो अनेकांतवाद क्या है उसका डिफिनेशन रह जाए, अनेकांतवाद का महत्व क्या है, लाइन लाइन एक्सप्लेन नहीं करना है यहाँ पर, ठीक है, केवल हेडिंग हेडिंग, यानी कि अनेकांतवाद आपको पांच लाइन में कंप्लीट हो जाए, ठीक है। कहने का मतलब जब एग्जाम का टाइम आएगा, जब आपको पलटना है तो आप उसी चीज को पलटिए, उस पर्चा को पलटिए। ये जो शॉर्ट नोट को इसको पलटना है, जैसे कि आपने एक पेपर दे के आया, अगले दिन ये पेपर है, तो क्या करोगे, इस नोट्स को खोलोगे तो गुम हो जाओगे, इस नोट्स को खोलिए, ठीक है। अब यहाँ पर सारी चीजों को आप मैं कह सकता हूं कि दो घंटे में आप पलट लोगे अगर इस प्रकार का नोट्स आप बनाए हो, चाहे कोई पेपर हो, ठीक है। मतलब आपको तो ये जानना है ना, सारा कंसेप्ट आपको पता, आपको तो ये जानना है कि फ्रेमवर्क क्या है। तो फ्रेमवर्क यही है जो आपका शॉर्ट नोट्स जो है फ्रेमवर्क, तो आपको फ्रेमवर्क को आपको पता होना चाहिए, फ्रेमवर्क, और इसी में डिफिनेशन को लिख के रखिएगा, अनेकांतवाद क्या है, स्यादवाद क्या है, लेकिन अंदर के चीजों को केवल हेडिंग हेडिंग लिखिएगा। अगर यहाँ दिक्कत हो रहा है तो रेफरेंस के रूप में इस नोट्स को खोलिए, इस चीज को ध्यान रखिएगा, ठीक है। लेकिन एग्जाम से पहले एक और चीज है, मेंस के लिए आपको डिस्कशन करना जरूरी है। डिस्कशन कीजिएगा, ठीक है, तो आपके ज्ञान का जो कपाट है वो खुलेगा। मस्तिष्क जो जकड़ गया रहता है ना, ठीक, जो दिमाग जकड़ा हुआ रहता है, हम जो सोच रहे हैं वही सही है, ठीक है, और जो मतलब हम ऐसा ही होता है। अगर आप किताब पढ़ लिए हो, इतिहास पढ़ लिए हो, भूगोल पढ़ लिए हो, ठीक है, लोक प्रशासन पढ़ लिए हो, तो अपने आप को ज्ञाता मानने हम लोग लगते हैं, ठीक है, आ जाता है ये चीजें। तो जब दोस्तों के साथ चर्चा करोगे तो एस्पेक्ट खुलेंगे, ध्यान रखिएगा, आपका नजरिया खुलेगा, ठीक। तो चीजें जो है इस प्रकार से याद भी हो जाता है, नजरिया भी खुलता है। आपको ये बताऊं, पढ़ा हुआ चीज जो है कम याद रखता है, सुना हुआ चीज ज्यादा याद रहता है। इस चीज को भी आप ध्यान में रखिएगा। और अंतिम सत्य, परम सत्य, क्या चीज सत्य भाई? परम सत्य। और ये परम सत्य ये है कि जब एग्जाम हॉल का प्रेशर होता है, एग्जाम हॉल का प्रेशर होता है, तो मैं देखा हूं कि बहुत लोगों को फीवर आ जाता है। क्यों? क्योंकि इन महोदय ने, ठीक है, आदत तो डाल लिया है रात में जग जग के पढ़ने का, ठीक, पेपर है सुबह, आप क्या करेंगे, उल्लू पर वाली प्रकृति तो हो गई है हम लोग की, ठीक, रात रात भर पढ़ते हैं, लेकिन जाना है हमको कहाँ, दिन में, और दिन में उल्लू का आंख दिखता नहीं है, ठीक है, उल्लू का आंख दिखता नहीं है, वो वाली चीज भी हो जाती है। तो फिर आपको मैं बता दूं, एग्जाम के एक महीना पहले आपका जो डेली रूटीन है उसको सुधार लीजिए, ठीक, दिन वाले निशाचर प्राणी से, ठीक है, आप दिन वाले प्राणी बन जाइए, दिन में पढ़िए, ठीक, दिन में आदत डालिए, दिन में जगने का आदत डालिए। मैं ये भी देखा हूँ कि लोग जो है पानी लेके वहीं पर, ठीक है, छींटा मारते हैं वहीं पर, क्योंकि जा तो सकते नहीं है, ठीक, एक बार भी जाएंगे, ठीक, समय लॉस होगा। तो इन सारी चीज़ों से बचना है। और बहुत ही प्रैक्टिकल चीज़ों की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, कंसेप्चुअल चीज़ की बात नहीं कर रहा हूँ। ये चीज़ होता है, ठीक है, तो ये चीज़ होता है, फीवर आएगा, हाथ दर्द करेगा, ठीक है, हाथ दर्द करेगा, इसको कौन बताएगा आपको, हाथ दर्द करता है, ठीक है। मैं खुद पेन किलर लेके एग्जाम में बैठा हूँ, ठीक है, क्योंकि मैंने भी क्या किया था, लिखा था, लेकिन दो घंटा कंटिन्यू कभी नहीं लिखा था। किलर, पेन किलर टैबलेट लेके बैठना पड़, पड़ गया। क्यों, एक दिन, दूसरे दिन ठीक, तीसरा दिन जो है थोड़ा सा दर्द आ जाता है। और उस प्रकार के प्रैक्टिस आप कहाँ करोगे यार, एग्जाम भी टेस्ट सीरीज आप संडे संडे दो, दोगे ना, वो चीज़ें सबके साथ होंगी। लेकिन इसलिए मैं बोल रहा हूँ थोड़ा सा, ठीक है, हाथ को जिम विम में जाके जो भी करके हाथ को अपने जो पेन यानी दर्द का आदत को डलवा लीजिए, जिम जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। बस ये बता रहा हूँ कि लिखने का आदत हो जाना चाहिए। तो ये चीज़ें हैं, प्रकृति चीज़ें हैं। और होता क्या है, मान लीजिए एक और चीज़ बता रहा हूँ, जैसे कि क्वेश्चन नंबर टू आपको पढ़ा आपने, ठीक, आपको आधा अधूरा याद आया, ठीक, और आप तुरंत लिखना चालू करते हैं, मत लिखिए, रुक जाइए, ठीक। पहला तो प्रश्न पत्र मिलता है तो पहले पूरा पढ़ना चाहिए आपको, आपको पता हो रहेगा कि कौन सा प्रश्न कहाँ पर है, ठीक है। लेकिन जैसे दूसरा प्रश्न आपने पढ़ा, दिक्कत हुआ, अब आगे बढ़िए। मैं आपको एक गारंटी बता रहा हूँ कि जैसे आगे आप बढ़ते जाएंगे तो दिमाग में वो प्रश्न है, तुरंत क्लिक करेगा, अरे हाँ यार इसका आंसर ये है, हाँ तब आराम से पीछे आइए, अब इस चीज को लिखिए फिर से, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा, तुरंत अटेम्प्ट मत कीजिएगा, ठीक है, वो आंसर जो है गलत भी हो सकता है, ठीक है, क्योंकि वो आपका पूरा क्लियर नहीं है। लेकिन आप इस दूसरा नंबर क्वेश्चन को छोड़ के तीसरा चौथा पांचवा बना रहे हो तो अचानक से क्लिक करेगा, ठीक है। आप पढ़ा तो है ना आपने, इंस्टेंटली याद नहीं आ रहा था उस इंस्टेंस में, उस क्षण में, लेकिन ध्यान रखिएगा वो याद आएगा, अब उस समय आप उसको लिखिए, ठीक है। और मान लीजिए अगर बिल्कुल ही नहीं आ-, नहीं याद आया तो लास्ट में लिख लीजिए, जो अंतिम का समय बचा है, गलत बचा मतलब छोड़ने से अच्छा है कि कुछ ना कुछ हम लिख के जाएं। चलिए, तो बस यही है दोस्तों, ठीक, बहुत ज़्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है, बहुत मसाला नहीं डालना है, ठीक, बेसिक चीज़ें को हमको ध्यान रखना है, प्रैक्टिकल चीज़ों को ध्यान रखना है। और प्रैक्टिकल चीज़ यही है कि हम लोग पढ़ते हैं और भूल जाते हैं, इसलिए भूल जाते हैं क्योंकि डिस्कशन नहीं किए हैं, इसलिए भूल जाते हैं कि बहुत बड़ा बड़ा हेवी नोट्स रखे, शॉर्ट नोट्स हमने बनाए नहीं, ठीक है। शॉर्ट नोट्स का मतलब मुश्किल से 20 पेज में आपका पूरा का पूरा फ्लो चार्ट फिलोसफी का आ जाना चाहिए। उसी प्रकार सभी सब्जेक्ट का रखिए।
20 पेज पलटना है आपको। अब 20 पेज में साइनोप्सिस या स्ट्रक्चरल वे पे, ठीक है, आपको चीज़ों क्लियर हो जाएगी। डिफिनेशन लिखिए और उसके महत्व को लिख दीजिए या उसके आपके उद्देश्य को या विशेषता इस प्रकार से लिखिए, ठीक। दिमाग में सब चीज़ रिकॉल, पॉइंट याद आया तो अंदर तो डिस्क्राइब ऐसे ही करोगे, तो ध्यान रखिएगा, ठीक। एग्जाम हॉल का टेंशन होता है, लेने की जरूरत नहीं। एक पेपर में थोड़ा मोड़ा आगे पीछे हो गया तो वो व्यक्ति सरेंडर कर देता, वो नहीं करना है, ठीक है। अब थोड़ा सा और जोश में आया, यार ये पेपर थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, इसको मैं भरपाई करूंगा अगले पेपर में, ये वाला आना चाहिए, ठीक। सरेंडर नहीं कर देना है, ध्यान रखिएगा, ठीक। ये भी मैं ध्यान रखिएगा, ये जो प्रैक्टिकल हाथ दर्द, ये जो पेन किलर वाला कंसेप्ट है, इस चीज को भी समझिए, रख लीजिए दवाई, कोई दिक्कत नहीं, आप दवाई लेके जाइए, दर्द हुआ खा लीजिए, लेकिन उससे पहले आप मेरे ख्याल से दो-दो घंटे लिखने का, सतत लिखने का अभ्यास कर लीजिए। ये चीजें हैं, डिस्कशन कीजिए, बस ये चीजें हैं। सफलता के एक कारण होते हैं या कुछ प्रमुख कारण होते हैं, असफलता के बहुत सारे कारण होते हैं। तो यहाँ पर वही है, प्रीलिम्स, ठीक है, आपका केवल स्क्रूटनी टेस्ट होता है, लेकिन मेन टेस्ट होता है आपका मेंस। और जैसे आप मेंस लिख के इंटरव्यू के लिए जाते हैं, ठीक, तो ध्यान रखिएगा इंटरव्यू भी एक प्रमुख निर्णायक होता है, ठीक, प्रमुख भूमिका निभाता है। तो आपको इन दोनों चरणों में बहुत सावधानी पूर्वक क्या करना है, स्टेप बढ़ाना है, लेकिन नेचुरल तरीके से स्टेप बढ़ाना है। तो मेंस के लिए मेरा बहुत ही बेसिक चीज़ है कि सारे चीज़ का शॉर्ट नोट्स होना चाहिए, बेसिक नोट्स के अलावा। ये बेसिक नोट्स वो आपको उस सात पेपर में सुबह शाम सुबह शाम सुबह शाम वाले में पलटने का मौका देगा। घर तो आप जाओगे नहीं, ठीक, जिस एग्जाम के बाहर में वहीं पर आपने खाने का व्यवस्था कीजिए और उस चीज को पलट लीजिए, नजर के सामने से गुजर जाना चाहिए। उस समय हमारी नजर बिल्कुल नागिन की नजर की तरह होता है, एक बार दिख जाता है तो याद हो जाता है, ठीक है। मतलब क्यों, क्यूरियोसिटी बड़ी होती है, अगला पेपर है दो घंटे बाद, ठीक है। ये क्यूरियोसिटी क्या करती है, सारे सेंस ऑर्गन्स को पूरा एक्टिवेट करके रखती है। जैसे एक बार हमने देखा, अच्छा ये सिद्धांत, फोटो खींच लिया, फिर मतलब हो जाता है। मतलब एग्जाम हॉल में घुसने से पहले जो चीज़ को आप पढ़े रहोगे वो अच्छा सा याद हो जाती है। मतलब एक बार आप पलट लीजिए किसको, शॉर्ट नोट्स को, डिटेल नोट्स को नहीं। कुल मिला के दिमाग को शांत रखिए, ठीक, प्रेशर नहीं लेना है कि पलट नहीं पाए, पढ़ नहीं पाए। बहुत सारे ऐसी चीज़ें जो छूट जाती है, इसलिए सारा चीज़ को पहले करके रखिए, यानी सारा चीज़ पहले पढ़ा होना चाहिए। शॉर्ट नोट्स आपके पास हर हर चीज़ का अवेलेबल होना चाहिए, लिखने का अभ्यास होना चाहिए। जानता हुआ प्रश्न भी हम लिखते समय, ठीक है, बहुत चीज़ करते हैं, गुड़ गोबर कर देते हैं। जब खुद के आंसर को आप पढ़ेंगे, अरे मज़ा नहीं आ रहा है, ठीक, मज़ा नहीं आ रहा तो प्रैक्टिस कीजिए, ठीक, लेकिन वो जो है सीधा मैच में नहीं उतरना है आपको, ठीक है, आपको, ठीक है, प्रैक्टिस करना है, घर में प्रैक्टिस करना है, मैच खेलते हुए प्रैक्टिस करना है। डायरेक्ट आपको आईपीएल में नहीं उतर जाना है या डायरेक्ट वर्ल्ड कप खेलने नहीं जाना होता है, बहुत प्रैक्टिस करना पड़ता है। वही प्रैक्टिस आप टेस्ट सीरीज के माध्यम से कीजिए, दोस्तों के साथ उस टेस्ट सीरीज में आए हुए क्वेश्चन को डिस्कस कीजिए, ठीक है।
जिस सेंटर में जहां पर भी आप टेस्ट सीरीज दे रहे हैं वहां से जो भी कॉपी प्राप्त हो रहा है, ठीक है, फैकल्टीज के पास इतना समय नहीं होता है कि उस पर आपको प्रॉपर गाइड कर सके। आप अपने दोस्तों से चर्चा कीजिए, वहां से प्रॉपर गाइडेंस मिलेगा और कुल मिला के जो चर्चा का निष्कर्ष होता है वो सकारात्मक होगा। और मेरी ये कामना है कि आप मेंस को अच्छा से लिखें, ठीक है, और कुछ चीज़ों को ध्यान रखिएगा, मतलब जो सीनियर कहते हैं उसको फॉलो कर लेना चाहिए दिमाग में फिल्टर करते हुए, ठीक। बस इन्हीं बिंदुओं के साथ मैं इस सेशन को कंप्लीट करता हूं। आशा करता हूं कि यहां पर मैंने जो चीज़ें बताई वो चीज़ें आपके परीक्षा के लिए उपयोगी होगी, ठीक है। फिर हम मिलेंगे अगले वीडियो में। धन्यवाद, नमस्कार।